Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। Magnet brains आपके लिए 100% फ्री एजुकेशन लेकर आता है। इस फ्री एजुकेशन के अंतर्गत जितने भी वीडियो हमारे चैनल से आपके लिए प्रसारित किए जाते हैं वो सभी आपके लिए 100% फ्री हैं। यानी कि यहाँ पर आकर आप किसी भी क्लास में हो, कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं, कोई भी वीडियो, कितने भी वीडियो या कितनी बार भी आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं, सभी आप 100% फ्री देख सकते हैं। इसके लिए आपको किसी भी तरह का कोई भी पेमेंट नहीं करना है। तो ये ध्यान रखिए कि ये जो 100% एजुकेशन हम लेकर आ रहे हैं, इसके वीडियो आपको मिल रहे हैं यूट्यूब पे, हमारी वेबसाइट यानी कि magnet brains डॉट कॉम पे, और दूसरा है हमारे ऐप पे, जिसे आप प्ले स्टोर पे जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो इन तीनों ही जगह आपको 100% फ्री वीडियो मिलते हैं। लेकिन हमारा जो वो ऐप है और हमारी जो वेबसाइट है, इन दोनों ही जगह अगर आप आते हैं तो आपको यहाँ पर जितने भी वीडियो हैं वो सिस्टमेटिक ढंग से अरेंज मिलेंगे। जैसे कि हम लोग बुक देखते हैं, हमारी बुक होती है ना, हम ओपन करते हैं, बुक ओपन करती है, हमारे सामने क्या आया कि हमने अपने सब्जेक्ट की बुक उठाई, उसको ओपन किया तो चैप्टर नंबर 1 से स्टार्ट हुआ, उसमें सारे टॉपिक अरेंज तरीके से आपके पास लगे हुए हैं। फिर उसके बाद आपके पास रहता है आपके क्वेश्चन आंसर्स। तो वही सेम तरीके से यहाँ पर भी है, यानी कि आप जब हमारे चैनल पे आएंगे तो आपको अपनी क्लास सेलेक्ट करनी है। जैसे, जैसे आप सीबीएसई इंग्लिश मीडियम में पढ़ रहे हैं तो आप CBSE English medium select करेंगे। जैसे ही आपने सेलेक्ट किया सारी क्लासेस आ गई, आपने अपनी क्लास सेलेक्ट करी, आपकी क्लास है 9th, आपने करते ही तुरंत नाइन्थ के, नाइन्थ के जितने भी सब्जेक्ट्स हैं सभी आ गए, उनमें बुक्स भी हैं। जो भी बुक आप पढ़ना चाहते हैं उसे सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद ही उस बुक में आपके सारे चैप्टर वाइज सारे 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 चैप्टर्स आ जाएंगे। अब आपको सपोज चैप्टर नंबर 1 पढ़ना है तो आपने उसको जैसे ही क्लिक किया, उसमें सारे टॉपिक्स जितने भी हैं अरेंज मेथड में आपको अलग-अलग वीडियो में समझाए गए हैं और सब अलग-अलग वीडियो आपको दिखेंगे वहाँ पर। फिर उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे सारे ही पैटर्न आपके लिए मौजूद हैं। पैटर्न का मतलब है जैसे कि हम सबसे पहले कोई भी चैप्टर लेते हैं तो उसका एक्सप्लेनेशन पढ़ते हैं ना, तो आपके लिए एक्सप्लेनेशन के वीडियो हैं टॉपिक वाइज। फिर उसके बाद है आपके ncert, यानी कि बुक के पीछे जो क्वेश्चंस रहते हैं वो हम करते हैं, तो वो भी यहाँ पर विद सोल्यूशन उसका वीडियो अवेलेबल है। फिर उसके बाद क्या होता है कि जब टेस्ट या एग्ज़ाम आते हैं तो हमें ये चैप्टर दोबारा रिवाइज़ करना पड़ता है, तो वो रिवीजन भी यहाँ मौजूद है जो है वन शॉट रिवीजन के नाम से या कंप्लीट चैप्टर रिवीजन के नाम से। तो जैसे ही आप उसको क्लिक करोगे तो वहाँ पे आपका पूरा चैप्टर एक्सप्लेनेशन है, कुछ क्वेश्चंस भी हैं। फिर उसके बाद आपके दो जो है पैटर्न से आपके पेपर में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एक है आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस रहते हैं, और दूसरे हैं सब्जेक्टिव यानी कि वर्णात्मक। तो यहाँ पर आपको वस्तुपरक और वर्णात्मक यानी कि आपके ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों ही तरह के हैं। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के कॉलम में रहेंगे, उसमें आ-, उसके बाद आता है most important question, जहाँ पर आपके सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस चैप्टर से रिलेटेड आपके सब्जेक्टिव मेथड में रहेंगे।
तो इस तरीके से हमने सारे ही पैटर्न आपके लिए कवर कर दिए। अब ये तो सारा मिल ही रहा है, लेकिन अब कभी-कभी एग्जाम्स के टाइम भी हमें लगता है कि कुछ पेपर्स हम सॉल्व कर लें, तो क्लास वाइज आपको पेपर्स भी यहाँ पर सब्जेक्ट और क्लास वाइज आपको पेपर भी मिलेंगे, सैम्पल पेपर्स, तो वो आपके फाइनल एग्जाम्स के दौरान आपके लिए न्यू रिलीज़ किए जाते हैं। इवन बोर्ड एग्जाम्स की जो क्लासेस रहती हैं उन्हें सैम्पल पेपर तो मिलते ही हैं, साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स भी आपको सॉल्व कराए जाते हैं। तो ये सारे मेथड हम कवर करते हैं ताकि आप अच्छे से पढ़ाई कर सकें। इसके अलावा आप किस तरीके से और भी रिवीजन कर सकते हैं उसके भी वीडियोस आपके लिए हम सारे वीडियोस लेकर आते रहते हैं, सारे क्विक रिवीजन वगैरह जितना भी है सब। तो इस तरीके से इस पूरी ही मेथड के ज़रिए हम आपकी पढ़ाई बहुत अच्छे से कराना चाहते हैं। तो जब ये हम अच्छे से करा रहे हैं तो आप अच्छे से पढ़िए, और वो भी पूरी तरीके से निःशुल्क है, यानी कि हंड्रेड परसेंट फ्री है। तो इसका पार्ट बने रहिए और हमारे साथ मिलकर पढ़ाई करते रहिए। चलिए आते हैं आज के वीडियो पे। आज का जो हमारा वीडियो है वो है class 9 Hindi course A के लिए। क्या कर रहे हैं हम Course A का। तो इससे पहले प्रीवियस में जो हमने वीडियो देखा था वो था लघु कथा लेखन, किस तरीके से लघु कथा लिखी जाती है और किन छोटी-छोटी बारीकियों को ध्यान दिया जाता है। हमने दो लघु कथा भी आपको कराई थी, जिसमें एक उक्ति थी और एक वक्तव्य था, उस पर आधारित दो लघु कथा करी थी। लेकिन इसके अलावा भी कई तरीके से लघु कथाएँ पूछी जाती हैं। तो यहाँ पर आज जो हम करा रहे हैं वो है most important question. अब ये most important question का मतलब है कि पिछले किस कुछ सालों में आपसे पूछे गए इस टॉपिक पे ये जो भी क्वेश्चंस हैं वो हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो यहाँ पर पहली चीज़ तो आप देखोगे किस किस तरीके से लघु कथा आप पूछी जा रही है, हर एक बारीकी तो हम उसको आपको समझाएंगे ही समझाएंगे, लेकिन साथ ही साथ यहाँ देखेंगे आप अपनी प्रैक्टिस भी करेंगे कि इसको कैसे, देखिए हम जितनी कथाएं पढ़ेंगे या जितना जानेंगे उतना हमारे समझ में हमारी इमेजिनेशन, क्योंकि कथा लिखना टोटल ही अपने हमारे इमेजिनेशन पे है, हम कितनी अच्छी चीज़ें इमेजिन कर सकते हैं। और ख़ास तौर से ध्यान रखिएगा यहाँ हम जितनी भी चीज़ें हैं वो हमें जो है ऐसी बनानी है जो हमारी वास्तविक ज़िंदगी से जुड़ी हो। अब ऐसा नहीं हो कि आप बिल्कुल कल्पना के परे चीज़ों को बनाने लगो। ऐसी कथाएं जो हैं वो मौलिकता से बहुत दूर होती हैं, यानी कि वास्तविकता से बहुत दूर होती हैं। तो जो पाठक होता है उसे अपने आप से कनेक्ट नहीं कर पाता है। तो जब भी आप कथा लिखो तो ध्यान रखो कि आपका पाठक वर्ग जितना है, यानी कि आपकी कथा पढ़ने वाले जितने भी लोग हैं वो सभी तबके के आते हैं। तो भाषा सरल होनी चाहिए, उसका शीर्षक, उसके अंदर की कहानी ऐसी होनी चाहिए कि सभी लोग उससे अपने आप को कनेक्ट कर सकें, उससे कुछ सीख सकें। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि कैसे कैसे पूछे गए हैं।
तो सबसे पहले हमारे पास जो प्रश्न आ रहा है, देखिए क्या है। पहला है, एक ऐसी मौलिक कथा लिखिए जिसके अंत में यह वाक्य लिखा गया हो, अंततः मैं अपनी योजना में सफल हो सका या हो सकी। तो अब ध्यान दीजिए, यहाँ पर एक आपको मौलिक कथा लिखनी है। अब ध्यान रखना, इस मौलिक कथा का मतलब ये होता है कि आप कथा ऐसी लिखो जो वास्तविकता से संबंधित हो। हम्म, ऐसा ना हो परियों की कहानी जैसे होती है उस तरीके से लिखो, ऐसे नहीं लिखना। मौलिकता मतलब जो हमसे संबंधित हो वैसी। और उसके अंत में ये सूक्ति, अभी हमने जब पिछली बार अपना वीडियो किया था तो उसमें हमने क्या बताया था, ऐसी कहानी जिसके अंत में अंत में उसने क्या बोला था कि आखिर तुम ही मेरे सच्चे मित्र हो, ये चीज़ पता चली थी। तो उसी तरीके से अब ये अंत में करना है, अंततः मेरी योजना सफल हो सकी, आपको ये बताना है, ठीक है। तो ये चलिए शुरू करते हैं। तो इसका टॉपिक ही दे दिया, अंत में अंततः मैं अपनी योजना में सफल हो सका या हो सकी। तो कथा शुरू करते हैं। मैं बचपन में अक्सर अपने दादाजी से एक बात सुना करता था कि तुम्हारा जीवन तभी सफल है जब तुम दूसरों के काम आ सको, यानी कि जब हम ऐसा कोई काम करें जिससे दूसरों को हेल्प हो सके। तब ये बात मेरी समझ में नहीं आती थी, लेकिन पिछले दिनों मेरे साथ एक ऐसी घटना घटी जिसने मुझे अंदर तक झंझोड़ दिया। मतलब एक ऐसी घटना घटी कि मैं अंदर तक हिल गया और दादाजी की बातें बार-बार स्मरण होकर अपनी सत्यता को सिद्ध करने लगी। क्या हुआ, वो बार-बार चीज़, ऐसी घटना घटी कि जो दादाजी बोल रहे थे वो चीज़ सत्य होती हमको प्रतीत हुई। उस दिन मैं रात को ऐसे ही टहलने के लिए घर से बाहर निकला था। मन में पहले से ही से ही बहुत सी बातों को लेकर उधेड़-बुन चल रही थी। मतलब कुछ उधेड़, बहुत सी बातों को लेकर उधेड़-बुन चल रही थी, मतलब मेरे मन में बहुत सारी बातें चल रही थी। तभी अचानक मेरी नज़र सड़क की दूसरी ओर बने कूड़ेदान पर पड़ी। यानी कि जैसे हम ये चल रहे हैं तो सड़क के जो दूसरा साइड है, एक सड़क होता है उसके और साइड में एक डस्टबिन रखा था, उस पर पड़ी। मैंने देखा वहां सात से आठ साल के कुछ बच्चे कूड़ा उठा रहे थे, पर एकदम से मेरी नज़र एक बच्चे पर आकर रुक गई। मैंने सड़क पार करके उसके पास गया तो देखा वह बच्चा कूड़ेदान में फेंकी गई खाने से भरी हुई पॉलीथिन ढूंढ रहा था। कूड़ेदान में क्या ढूंढ रहा था? खाने से भरी पॉलीथिन ढूंढ रहा था और उसमें से खाना निकालकर खा रहा था। मेरा शरीर उस दृश्य को देखकर निस्तब्ध रह गया। मतलब कहते नहीं, अचानक स्टॉनिक, मतलब एकदम हम, हमको शौक सा लग जाए, वो ऐसी सिचुएशन थी। पूरे रास्ते मेरे मन में वही दृश्य चलता रहा। मैं टहलते आगे बढ़ बढ़ते गए और आगे मैंने देख, वो मतलब मेरे दिमाग से वो जा ही नहीं रहा था, मैं सोच रही थी। मैंने घर पहुंचकर निर्णय लिया कि भूख से भूख से तड़पते इन बच्चों के लिए अपने स्तर पर कुछ ना कुछ कार्य आवश्यक है। यानी कि ये बच्चे भूख से तड़प रहे हैं, इनके लिए मुझे कुछ करना चाहिए।
मैंने अपने कुछ साथियों को इस घटना के विषय में बताया और मिलकर उनकी सहायता करने के लिए कहा कि मैंने बताया कि भाई ऐसा है, तो हमने कहा चलो मिलकर इनकी हेल्प करते हैं। मैंने उन्हें सुझाव दिया कि हम लोग शाम के समय मोहल्ले के ढाबों और रेस्टोरेंट से उसका बचा हुआ खाना सस्ते दामों पर खरीद कर इन बच्चों को बांट देंगे, कि सस्ते दाम में खरीदेंगे और उनको बांट देंगे। सभी ने मेरे निर्णय की प्रशंसा करते हुए अपने स्तर पर सहयोग करने की बात की। भाई खरीदना है तो पैसे भी देने पड़ेंगे, तो सबने कहा कि ठीक है, हम मिलजुल कर इस बारे में सहयोग करेंगे। अगले दिन शाम को हमने अपनी योजना अनुसार कार्य किया और कुछ बच्चों को भोजन कराया। कि मतलब हमने जो प्लान किया था कि ढाबों से हम सस्ता खाना लेंगे, अगले दिन हमने वो लिया और फिर कुछ बच्चों को भोजन कराया। अंततः अपने दोस्तों की सहायता से मैं अपनी योजना में सफल हो सका। तो अब देखिए इस कहानी के अंत में हमने दे दिया ना कि मैं अपने फ्रेंड्स की हेल्प से ये जो मैंने प्लानिंग की थी इसमें क्या हुआ, मैं सफल हो सका कि किस तरीके से मैंने बच्चों की मदद करी। तो ये देखिए यहाँ पर भी पूरी कहानी हो गई ना। चलिए अब दूसरी कहानी देखते हैं। अब यहाँ पर क्या है, एक उक्ति दी गई है। एक मौलिक कथा लिखिए जिसका आधार निम्नलिखित उक्ति हो, मन के हारे हार, मन के जीते जीत। यानी कि अगर हम मन से ठान लें तो कोई भी कार्य हमारे लिए मुश्किल नहीं हो सकता है। तो ये उक्ति, अब इस तरीके की उक्तियां जब होती हैं तो सबसे पहले हमें इस उक्ति का अर्थ बताना पड़ता है। क्या है यहाँ पर, मन के हारे हार, मन के जीते जीत, प्रस्तुत उक्ति का अर्थ है, इस प्रस्तुत उक्ति का अर्थ है यदि हमारे मन में किसी कार्य के प्रति दृढ़ संकल्प है, यानी कि हम अंदर से ठान लेते हैं कि हमें ये काम करना है, तो कोई भी कार्य असंभव नहीं है, यानी कि कोई ऐसा कार्य नहीं है जिसे हम नहीं कर पाए। यदि हमारे मन ने हार मान ली तो हार निश्चित हो जाती है। अगर हम सोच लें कि अरे यार हम नहीं कर पाएंगे, हमसे नहीं हो पाएगा, अगर हमने सिर्फ सोच लिया, अभी हमने उसका काम को करने की कोशिश भी नहीं करी, हमने क्या किया, हमने सिर्फ उस काम को सोचा भर है, और जैसे ही हमने उसको सोच लिया और हमने कहा कि हमसे ये काम नहीं हो पाएगा, और यदि यदि मन में आत्मविश्वास है और जीतने की इच्छा है, अगर मान ली निश्चित है तो हार हो जाएगी, और अगर हमने अपने अंदर आत्मविश्वास दिखाया और जीतने की इच्छा है तो निश्चित जीत होती है। यानी कि अगर हमने मन में ठान लिया कि नहीं हम कर लेंगे, कैसे नहीं कर पाएंगे। अब देखो इसको हम अपने अपनी पर्सनल लाइफ की एक बात बताते हैं। बात क्या है कि मुझे छिपकली से बड़ा डर लगता है, ठीक है। तो अभी दो तीन दिन पहले की बात है, मेरे रूम में एक छिपकली आ गई और मैं उससे बहुत डरती हूँ। तो अब जैसे हम डर है यार, अब ये रूम में या तो ये रहेगी या तो मैं रहेगी, तो भाई थोड़ी देर तो मुझे लगा कि नहीं, मैं जब तक इस रूम से इसको भगाओगे नहीं, मैं इसको मैं रूम में नहीं जाने वाली। तो मैं बहुत तेज़ी से डर गई। लेकिन फिर हमने ये सोचा कि क्यों इस डर को मैं अपने ऊपर हावी होने दे रही हूँ, मैं क्यों नहीं इससे जीत सकती हूँ। तो मैंने अपने मन में ठानी कि नहीं, मैं अपने इस डर से लड़ूंगी और मैं जीतूंगी। मैंने क्या किया, मैंने झाड़ू उठाई और अपने रूम की खिड़की को ओपन कर दिया और उस खिड़की से मैंने क्या किया, उस भगा भगा के उस छिपकली को मैंने उस रूम से बाहर निकाल दिया। मतलब उस छिपकली से जिससे मैं डरती थी, मैंने आखिरकार हिम्मत करी और उससे मैंने जीत पा ली। तो यहाँ पर क्या था, मैंने अपने मन में निश्चित किया कि नहीं, मुझे इस डर, जो डर है इससे जीतना है, और मैंने जीत के दिखाया। तो उसी तरह घर में ऐसी बहुत सी चीज़ें होती हैं, हमें लगता है कि हम नहीं कर पाएंगे, जैसे कि आ, कपड़ों में प्रेस करना है या कपड़ों में तह लगानी है, पानी भरना, बहुत से ऐसे छोटे छोटे कामों से करिए आप। तो अगर आपको ये लगता है कि अब कोई भी ऐसा काम है जो ऐसा लग रहा है आपको कि हमसे नहीं हो सकता है, तो उसको करो। हम कह रहे हैं उसको पहले बिना किए हारो नहीं, कोशिश करो। हम ये नहीं कहते कि पहली बार में वो काम सही हो जाएगा, एक बार करोगे, दो बार करोगे, तीन बार करोगे, यकीन मान लो तीन से चार बार में आप परफेक्ट हो जाओगे उस काम के अंदर। तो जब तक हम नहीं करते हैं तब तक हमें हर काम मुश्किल लगता है। तो वही चीज़ है, अपने मन को दृढ़ करना है, अपने अंदर कॉन्फिडेंस लाना है और काम को करना है, तो जीत हमारी ही होगी, कैसे नहीं होगी। उस यह उक्ति निम्नलिखित कथा द्वारा स्पष्ट रूप से समझी जा सकती है। अब इसके लिए हमने एक कथा लिखी। देखिए, हमने एक अपने साथ अपने घटी हुई कथा हमने आपको बताई ना, तो उसी तरीके से आपके जीवन में भी कोई चीज़ हो तो उसे भी आप एक बढ़िया सी कथा बनाकर यहाँ लिख सकते हो। देखिए कथा क्या है। एक बार की बात है, दो राजाओं दो राजाओं के बीच भयंकर युद्ध हुआ। जैसा कि होता है, युद्ध में एक की विजय होती है और एक की हार निश्चित होती है। इस युद्ध में भी ऐसा ही हुआ। एक राजा इस युद्ध में हार गया, उसे जन धन की बहुत हानि हुई, मतलब उसके जो लोग थे वो भी बहुत मरे और उसका धन भी लूट लिया गया। उसके सैनिक पराजित राजा को ढूंढ रहे थे। पराजित राजा अपना जीवन बचाने के लिए भागा भागा फिर रहा था, यानी जो जीते थे वो ढूंढ रहे थे। उसने छिपते छिपाते एक खोह में शरण ली। खोह मतलब गुफा में शरण ली। वह मन से पूरी तरह पराजित हो चुका था। हाय, मेरा पैसे चले गए, मेरे लोग चले गए, मेरा राज्य चला गया। तो वो पूरी तरह डिप्रेस हो चुका था कि वो अपने मन से भी वो हार चुका था कि अब मेरे लिए कुछ नहीं बचा है। खो में छिपा हुआ भी वह मानो अपनी मृत्यु की प्रतीक्षा कर रहा था। वो सोच रहा था कि अब मैं तो मर ही जाऊंगा, अब मैं बचने वाला नहीं। कहते हैं ना, जब हम डिप्रेस हो जाते हैं तो हमें कुछ भी अच्छा नहीं लगता। उसे इस बात का पूरा विश्वास था कि शत्रु की तलवार कभी भी उसका काम तमाम कर देगी, क्योंकि सैनिक उसको ढूंढ ही रहे थे भाई। तो उसे लगा कि किसी ना किसी दिन ये शत्रु हमसे ढूंढ ले, हमको ढूंढ लेंगे कभी भी और जो है वो हमको मार देंगे।
वह इन्हीं विचारों में खोया हुआ था कि उसकी नज़र एक मकड़ी पर पड़ी। भाई खो है, गुफा है तो उसमें मकड़ी होगी ना, मकड़ी पर पड़ी, जो खो के दरवाजे पर जाला बनाने में व्यस्त थी। उसकी कोशिशें बार बार नाकाम हो रही थी, मतलब वो जो है जाला बना रही थी लेकिन वो बना नहीं पा रही थी, वो गिर जा रहा था बार बार। लेकिन उसने प्रयास करना नहीं छोड़ा। राजा ने सोचा कि वह बेकार ही प्रयत्न कर रही है, भला आधार के बिना जाला कैसे बन सकता है। अब कोई इतना जाला है ना, इधर उधर आधार होगा तभी तो बनेगा। लेकिन थोड़ी देर बाद राजा ने देखा मकड़ी जाला बनाने में सफल हो गई। मतलब वो बार बार कोशिश कर रही थी, नहीं हो रहा था, लेकिन उसको तब भी कोशिश करनी नहीं छोड़ी और अंत में क्या हुआ, वो जाला बनाने में सफल हो गई। थोड़ी देर में पूरी खो के मुंह पर जाला बनाया जा चुका था, मतलब उसे थोड़ी देर में पूरी खो को का जो मुंह था, जो दरवाजा था, उस पर जाला बना लिया। तभी शत्रु सैनिक वहां आ पहुंचे, लेकिन खो के मुंह पर मकड़ी का जाला बना देखकर लौट गए। अब उन्होंने देखा कि भाई यहाँ पे जाला बना है तो इसका मतलब राजा तो यहाँ आ नहीं सकता, क्योंकि अगर राजा अंदर जाता तो यहाँ जाला हो ही नहीं सकता, तो वो टूट जाता। तो उन्होंने बोला जाला है, इसका मतलब इसके अंदर राजा। अब क्या होगा, जैसे मान लीजिए किसी दरवाजे पे जाला है और मैं इसके अंदर जाऊंगी तो क्या होगा, वो जाला टूट जाएगा ना। तो अगर वहां पे जाला बना हुआ है तो इसका मतलब क्या है कि उसके अंदर किसी ने प्रवेश किया ही नहीं है। करीब आई हुई मृत्यु को ट, तो टल गई, पर राजा एक गहरे विचार में पड़ गया। उसने देखा कि भाई शत्रु आए तो थे पर लौट गए, तो उसको चैन तो आया, लेकिन वो कुछ सोचने लगा। उसने सोचा कि मैं स्वयं तन मन से पराजित था, यानी कि मैं पूरी तरीके से हार चुका था, तन से भी और मन से भी। अतः मैं मकड़ी को भी हारा हुआ मान लिया था, लेकिन वह छोटी सी मकड़ी हारी हुई नहीं थी। क्योंकि मैं हार चुका था इसलिए मैंने सोच लिया कि ये मकड़ी बना ही नहीं सकती, लेकिन मकड़ी ने हार नहीं मानी और वो कोशिश करती रही और अंत में उसने क्या किया, सफल हुई और उसने जाला बना लिया। वह बार बार गिरकर भी निराश और परास्त नहीं हुई। क्या मैं मनुष्य होकर भी इस मकड़ी से दुर्बल हूँ? तो उसने सोचा कि भाई मैं एक बार हारा और मैं इस तरीके से परास्त होकर बैठ गया, वो मकड़ी तो बार बार हार रही थी। तो उसे लगा मैं मनुष्य होकर भी क्या एक इस, इतना ऐसी सोच रख सकता हूँ, एक मकड़ी मुझसे ज़्यादा अच्छा सोच रखती है। उसने अपने मन को मजबूत किया और संकल्प किया कि वह अपने शत्रुओं को अवश्य पराजित करेगा। अब उसने अपने मन में ये दृढ़ संकल्प कर लिया कि नहीं, मैं हराऊंगा। वह तुरंत उस खो से बाहर आया। अब वह एक हताश, निराश, पराजित राजा नहीं था, क्योंकि उसने मन में उस चीज को ठान लिया था। वरन मजबूत इरादे वाला व्यक्ति था जिसे हर हाल में विजय पानी थी। उसने अपने साथियों को एकत्र किया और अंत में अपने शत्रु को हरा कर अपना राज्य पुनः प्राप्त किया। अब चूंकि उसने अपने मन में दृढ़ निश्चय कर लिया था तो उसने अपनी पूरी प्रजा को फिर से एकत्र किया और फिर से हमला किया उस राजा से पे जिसने उसके राज्य को हड़पा था, और बाद में उसने क्या किया, अपने उस राजा को हरा दिया और अपने राज्य को प्राप्त कर लिया। अतः यह सच है कि मन के हारे हार और मन के जीते जीत, अर्थात अगर हम मन से हार गए तो समझ लो हमारी हार निश्चित है, और अगर हमने अपने मन को जीत लिया अर्थात हमने दृढ़ संकल्प कर लिया तो वो चीज़ हमारे हाथ में आए बिना रह नहीं सकती।
अब इससे सीख क्या मिलती है, देखिए प्रस्तुत कथा से हमें सीख मिलती है कि हमें अपने मन को मजबूत और दृढ़ संकल्प करके कार्य करना चाहिए, तभी हम सफलता प्राप्त कर सकते हैं। कोई भी काम है, अपने आप को सबसे पहले जो है मजबूत करो, अपने मन से मानो कि नहीं ये काम हम कर सकते हैं, और यकीन मानो आप कर लोगे। तो देखिए कितनी अच्छी सूक्ति थी, जो हमने कितनी अच्छी कथा आपको बताई। चलिए अब तीसरी कथा पर आते हैं। क्या है, संगठन में शक्ति होती है, कहावत के आधार पर मौलिक आधार बनाकर मौलिक कथा लीजिए। अब यहाँ पर क्या है, हमारे पास में एक जो है कहावत दी गई है, संगठन में शक्ति होती है। कहावत मतलब लोकोक्तियाँ, जो लोगों द्वारा कही गई चीज़ है वो यहाँ पर एक रखी गई है। संगठन में शक्ति होती है। अब सबसे पहले इस उक्ति का अर्थ हम बताएंगे। जब भी कोई उक्ति दी जाएगी, किसी की कही हुई बात हमारे सामने रखी जाएगी, उस बात का अर्थ देना ज़रूरी है। और अगर कोई वक्तव्य दिया जाता है तो उसकी भूमिका बनाना मेरे लिए ज़रूरी है, क्योंकि उसकी वो, क्योंकि जैसे कोई कहानी के अंत में ये वक्तव्य होना चाहिए तो उसकी भूमिका है कि पहले आप बताइए दो मित्र थे या दो जो कोई भी था वो आपस में किस तरीके से, और अंत में ये भूमिका बोली गई है। अब ये उक्ति आई है, अब उक्ति का अर्थ देखिए क्या है। संगठन में शक्ति होती है अर्थात साथ मिलकर बड़े से बड़ा कार्य भी आसानी से संभव हो जाता है। कोई भी बड़ा कार्य होगा हम अकेले नहीं कर पाएंगे, अगर हम कई लोग मिलके करते हैं तो वो काम आसानी से संभव हो जाता है। इसीलिए कहा गया है शक्ति ही जीवन है, यानी कि शक्ति ही जीवन है, यानी कि अब एक व्यक्ति की शक्ति या चार लोगों की शक्ति मिलके ज़्यादा हो जाएगा ना, तो क्या हुआ, शक्ति ही जीवन है। हमें आशावादी, दृढ़ और अनुकूल विचारों को अपनाकर एक साथ संगठन में रहकर कर्म करना चाहिए। यानी कि क्या है, हमें आशावादी होना चाहिए कि हम होप होपफुल होना चाहिए कि नहीं हम ये कर सकते हैं। अपने अंदर दृढ़ निश्चय कीजिए और आगे बढ़िए। संगठन में शक्ति होती है, अकेला व्यक्ति उचित प्रकार कार्य नहीं कर सकता, इसे निम्न कथा द्वारा भली प्रकार समझा जा सकता है। अब क्या होता है, हम जैसे कोई भी काम है, अब आपसे बोला गया कि आ, आ, अब सपोज आपके घर में आज पचास लोगों का डिनर है, ठीक है। अब अगर पचास लोगों का डिनर है और मम्मा को बनाना है तो मम्मा के लिए अकेले वो काम कितना मुश्किल हो जाएगा ना। अगर आप हैं, आपके भाई बहन हैं, आपके पापा हैं, सभी मिलके अगर उनका इस काम में हेल्प करेंगे तो उनके लिए कितना आसान होगा। अब आप बोलोगे मुझे तो खाना बनाना नहीं आता, तो ठीक है खाना तो मम्मा बनाएंगी, लेकिन उसके अलावा भी बहुत हेल्प होती है ना। जैसे मान लीजिए कुछ सब्जी की कटिंग हो गई या कुछ और जैसे होता है प्रिपरेशन होती है, वो सारा प्रिपरेशन में अगर आप मदद कर दो तो मम्मा के लिए कितनी हेल्प हो जाएगी उतने लोगों के लिए खाना बनाना। तो वही चीज़ होती है कि जब आप सब लोग मिलजुल के मम्मा की हेल्प करोगे तो वो काम जो इतना मम्मी के लिए बहुत मुश्किल हो रहा था, जब सब मिल जाओगे तो वो काम कितनी आसानी से पूरा हो जाएगा, किसी एक के ऊपर बर्डन भी नहीं पड़ेगा। तो अब यही चीज़ यहाँ पर क्या दिखाया गया, आपके घर की संगठन की शक्ति बताई गई, किस तरीके ने आप काम किया। तो यहाँ पर अभी कहानी हम इस उक्ति पर देखते हैं कि संगठन से किसी भी कार्य को किस तरीके से किया जा सकता है। एक बार अंग उंगलियों को आपस में झगड़ा हो गया। अब ये जो उंगलियां होती है ना, इनका आपस में क्या हो गया, झगड़ा हो गया।
पांचों खुद को दूसरे से बड़ा सिद्ध करने में लगी थी। हर कोई बोल रही है भाई मैं बड़ी हूँ, हर कोई बोले कि मैं बड़ा हूँ। अंगूठा बोला मैं सबसे बड़ा हूँ। अंगूठा क्या बोला? मैं सबसे बड़ा हूँ। उसके पास उंगली बोली, उसके पास वाली उंगली यानी अंगूठे के पास वाली उंगली बोली मैं सबसे बड़ी हूँ। इसी प्रकार खुद को एक दूसरे से बड़ा सिद्ध करने में जब निर्णय नहीं हो पाया तो वह सब अदालत गए। कहाँ गए? कोर्ट गए कि भाई कोई एक दूसरे को सिद्ध नहीं कर पा रहा कि भाई मैं बड़ा हूँ, मैं बड़ा हूँ, झगड़ा हो गया। तो फिर कहाँ पहुंच गए? सब कोर्ट पहुंच गए। न्यायाधीश ने सारी बात सुनी और सबसे पहले कि आप लोग सिद्ध करो कि आप कैसे बड़े हो, अंगूठे ने कहा। अंगूठे ने कहा मैं सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा हूँ क्योंकि लोग मुझे हस्ताक्षर के लिए प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ, न्यायाधीश ने जब सारी बात सुनी और सबसे कहा कि आप लोग सिद्ध करो कि आप कैसे बड़े हो, तो अंगूठे ने को कहा कि भाई मैं सबको हस्ताक्षर में काम आता हूँ, होता ना थंब लगाने का काम, इसलिए उन्होंने बोला। पास वाली उंगली बोली मुझे लोग किसी इंजन की, इंसान की पहचान के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। अब ये क्या बोला उसके हमने कि इंसान की पहचान की तरह इस्तेमाल करते हैं। उसके पास वाली ने कहा कि आप लोगों ने मुझे नापा नहीं, अन्यथा मैं ही सबसे बड़ी हूँ। अगर नापो तो देखो इसके इसके बाद वाली जो उंगली होती, भाई अंगूठे के पास वाली ये उंगली थी, उसके बाद ये उंगली थी, थी सबसे बड़ी। उसने बोला नापा नहीं, इसलिए देखा मैं सबसे बड़ी हूँ। फिर आते हैं भाई, क्योंकि लोग हीरे और जवा, अब अंगुली ने बोला मैं सबसे ज़्यादा, उसके पास वाली उंगली ने बोला कि मैं सबसे ज़्यादा अमीर हूँ क्योंकि लोग हीरे और जवाहरात की अंगूठी मुझ में ही पहनते हैं। अब देखिए मैंने भी ये किया, उसके पास वाली उंगली में ही मैंने रिंग पहनी हुई है, तो भाई लोग इसी में हीरा जवाहरात डालते हैं, तो इसलिए मैं ज़्यादा अमीर हूँ, इसलिए मैं सबसे बड़ी हूँ। तभी न्यायाधीश ने एक रसगुल्ला मंगवाया और अंगूठे से उठाने के लिए बोला। अब क्या है, रसगुल्ला आया। अब रसगुल्ला अंगूठे से बोला कि भाई तुम उठाओ, अब बाकी उंगलियां मदद नहीं करेंगी। उससे बोला तुम उठाओ। अब अंगूठा खाली क्या रसगुल्ला उठा सकता है? नहीं उठा सकता। अंगूठे ने भरपूर जोर लगाया लेकिन रसगुल्ला नहीं उठा सका। तब सारी उंगलियों ने एक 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 करके कोशिश की। तुमसे बोला भाई तुम उठाओ, इसने नहीं उठाया। उसने बोला तुम उठाओ, ये भी नहीं उठाए। उसने बोला भाई एक एक करके सब उंगली ने कोशिश करी कि भाई तुम लोग अकेले अकेले कोशिश करो और रसगुल्ला उठाओ, लेकिन सब विफल हो गई, कोई भी रसगुल्ले को नहीं उठा पाया। अंत में न्यायाधीश ने सबको मिलकर रसगुल्ला उठाने को कहा। अब कहा ठीक है सब लोग मिल जाओ, अब रसगुल्ला उठाओ। तो सबने फिर मिले और सबने रसगुल्ला उठा लिया। तब न्यायाधीश ने कहा कि तुम सब एक दूसरे के बिना अधूरे हो, कि मतलब मैं बड़ा हूं मैं बड़ा नहीं है, तुम सब एक दूसरे के बगैर अकेले हो, अधे मतलब अधूरे हो। अकेले रहकर तुम्हारी शक्ति का कोई अस्तित्व नहीं है, तुम अकेले हो तो तुम्हारी कोई अस्तित्व नहीं, जबकि संगठित रहकर तुम कठिन से कठिन काम आसानी से कर सकते हो।
इसी प्रकार यदि एक लकड़ी को तोड़ा जाए तो वह आसानी से टूट सकती है, परंतु यदि लकड़ियों को एकत्रित कर उसे मजबूती से बांध दे तो उन लकड़ियों को के गट्ठे को तोड़ पाना असंभव है। तो इस पे देखिए एक किसान की कहानी भी थी, उसने किसान ने लकड़ी को दी थी अपने बेटों को एक एक करके तोड़ दी पर गट्ठर दिया तो बताया, तो वो क्या था, एकता में बल। इसी तरह इसी था क्या, संगठन में बल। तो ये अंगुलियों की कहानी के आधार पर उन्होंने स्पष्ट कर दिया कि किस तरीके से ये हो सकता है। अब इस कहानी से हमें सीख क्या मिलती है? एक साथ मिलकर संगठन में रहकर किसी भी कार्य को उचित प्रकार से किया जा सकता है। कहा जाता है संगठन में शक्ति होती है, अकेला चना भाड़ कभी भी भाड़ नहीं फोड़ सकता। अब क्या होगा, यहाँ पर कहा गया कि अगर आप मिलकर काम करोगे तो कोई काम हो सकता है, लेकिन अगर अकेले चने को आप भाड़ में डाल दो जहाँ पे बोला जाता है, वो नहीं हो पाएगा, उसके से कुछ नहीं हो पाएगा। जब तक बहुत सारे चने उसमें नहीं आ जाते तब तक वो कुछ भी नहीं कर सकता है। अब आते हैं प्रश्न संख्या चार पे। यहाँ पर क्या दिया है, लालच बुरी बला है उक्ति के आधार पर मौलिक कथा लिखिए। अब क्या है, लालच बुरी बला है, इस पर आपको एक कहानी लिखनी है। अब ये उक्ति है तो सबसे पहले उक्ति का अर्थ देना पड़ेगा। क्या है देखिए उक्ति का, लालच बुरी बला है अर्थात मनुष्य लालच के वशीभूत होकर पथभ्रष्ट हो जाता है। इस उक्ति को पढ़कर एक कथा स्मरण हो आती है जो निम्न प्रकार है। तो अब यहाँ पर देखिए, आप देख रहे हो ना, जब हम उसका अर्थ बना देते हैं तो उसके बाद एक कनेक्टिंग लाइन देते हैं, क्या कि इस उक्ति पर आधारित एक कथा है या इस उक्ति को पढ़कर हमें एक कथा याद आती है। इस तरह की कुछ उक्ति एक सेंटेंस देते हैं ना, तो वो क्या, इसको हम बोलते हैं कनेक्टिंग, कनेक्टिंग सेंटेंस होता है, जो आपको कनेक्ट करता है, जिसमें हम तारमयता बोल सकते हैं, जिसको है ना, क्या कहते हैं, तारमयता। किसी चीज़ में बोलते हैं ना कि अगर कोई भी आप कहानी पढ़ रहे हो, कुछ कर रहे हो, तो उसमें तारमयता होनी चाहिए या क्रमबद्धता होनी चाहिए, उसको साबित करने के लिए इस तरह की लाइंस देनी पड़ती हैं हमें। अब इस पे कथा क्या है, देखिए क्या है। एक गांव में एक सेठ रहता था। उसके बंगले के पास एक गरीब मोची की छोटी सी दुकान थी। उस मोची की आदत थी कि वह जब भी जूते सिलता भगवान का भजन करता था, यानी कि जब भी वो सीते तो भगवान को याद करता था। लेकिन सेठ का भजन की तरफ कोई ध्यान नहीं था। सेठ क्या है, भजन, सेठ कोई भी काम करता उसे ईश्वर में कोई मतलब नहीं था। एक दिन सेठ व्यापार के सिलसिले में विदेश गया। घर लौटते वक्त उसकी तबीयत बहुत खराब हो गई, लेकिन पैसे की कमी ना होने से देश विदेश के डॉक्टरों को बुलाया गया। अब उसके पास पैसे की कमी नहीं थी, खूब सारे डॉक्टर्स को बुलाया गया कि भैया आप आइए, देखिए सेठ जी बीमार हैं, ये है वो। पर कोई भी सेठ की बीमारी का इलाज नहीं कर सका, किसी को इलाज नहीं कर सका। अब सेठ की तबीयत इतनी खराब हो गई कि वह चल भी नहीं पाता था। एक दिन बिस्तर पर लेटे हुए मोची के भजन गाने की आवाज सुनाई दी। उसे आज मोची के भजन अच्छे लग रहे थे। सेठ भजन सुनकर ऐसा मंत्रमुग्ध हो गया कि उसे लगा जैसे उसे साक्षात परमात्मा के दर्शन हो गए, क्योंकि वो अभी तक ध्यान नहीं देता था, लेकिन आज जब वो लेटा हुआ था, बीमार था, तो उसे भगवान के भजन सुनाई दिए और वो भजन सुनकर पूरी तरह मंत्रमुग्ध हो गया। मोची का भजन सेठ को उसकी बीमारी से दूर ले जा रहा था। भगवान के भजन में लीन होकर वह अपनी बीमारी भूल गया और उसे आनंद की प्राप्ति हुई तथा उसके स्वास्थ्य में भी सुधार आने लगा। तो मोची के भजन से क्या हुआ, वो उसकी जो बीमारी थी वो धीरे धीरे ठीक होने लगी और क्या कहते हैं उसको फायदा भी हुआ। एक दिन सेठ ने मोची को बुलाकर हजार रुपए का इनाम देते हुए कहा, मेरी बीमारी का इलाज बड़े से बड़े डॉक्टर नहीं कर पाए, पर तुम्हारे भजन ने यह काम कर दिया कि मतलब इतने सारे डॉक्टर्स बुलाए वो कुछ नहीं कर पाए, लेकिन मैंने तुम्हारा भजन सुना और मैं ठीक हो गया। मैं तुम्हें रहने के लिए एक घर भी दूंगा। मोची इनाम पाकर बहुत खुश हुआ। वह रात दिन पैसों के और घर के बारे में सोचता रहा। अगले दिन वह काम पर भी नहीं गया। लालच के कारण धीरे धीरे उसकी दुकानदारी चौपट होने लगी कि उसे लगा कि भाई घर मिल रहा है, पैसा मिल रहा है, तो क्यों मैं काम करूं। तो वो उसी लालच में पड़ा रहा और काम उसने करना छोड़ दिया। उधर सेठ की बीमारी फिर से बढ़ती जा रही थी। मोची को जब लालच का एहसास हुआ तो उस सेठ को पैसे वापस करने के लिए सेठ के बंगले में आया। जब उसे लगा कि हाय मैं लालची हो गया हूँ, तो उसे लगा कि नहीं मुझे जो है ये पैसे वापस कर देने चाहिए। तो वो कहाँ पहुँचा, सेठ के बंगले पे पहुँचा कि भाई ये आपने हज़ार रुपये जो दिए थे ये वापस रख लीजिए कि मैं बहुत लालची हो रहा हूँ। उसने सेठ से निवेदन किया कि आप ये पैसे वापस रख लीजिए, मुझे आपका घर भी नहीं चाहिए, क्योंकि उसे एहसास हो गया था कि मुझे लालच आ गया है। तो उसने कहा आप ये पैसे रख लीजिए, ना मुझे पैसे चाहिए और ना ही आपका घर चाहिए, क्योंकि इसके कारण मेरा धंधा चौपट हो गया है, मैं भजन भूल गया हूँ। इस धन ने मेरा परमात्मा से नाता तोड़वा दिया है। मोची पैसे वापस करके पुनः अपने काम में जुट गया। अब उसका जो लालच का कारण था उसने उसको समझ में आ गया और उसने वो सारी चीज़ें वापस कर दी। उसे लगा इस लालच के कारण मैं ईश्वर से भी कनेक्ट नहीं हो पा रहा हूँ और जो है मेरा काम जो मैं करके पहले जितना सुकून महसूस, एक होता है ना पैसा अर्न करना अलग बात है, मगर अपने काम में एक सुकून पाना अलग बात है, वो सुकून भी उसका चला गया था। वस्तुतः पैसे और घर के लालच में मोची मोती को सॉरी मोची को पदभ्रष्ट कर दिया था। वह अपने काम को यहाँ तक कि परमात्मा को भी भूलकर पैसों और घर के लालच में डूब गया था। अंत में मोची जान गया कि लालच बुरी बला है, कि यानी कि अगर हम लालच करते हैं तो वो कहीं ना कहीं जाके हमें नुकसान पहुंचाता है। अब इस पूरी कहानी से हमें सीख क्या मिल रही है? इस कथा से हमें यह सीख मिलती है कि हमें लालच नहीं करना चाहिए, क्योंकि लालच बुरी बला होती है। अगर आपको लग रहा है कि एक समय ऐसा आता है कि हमको एहसास होता है कि हमने लालच किया है और अगर उस समय हमने उससे उस लालच से निजात नहीं पाया तो वो हमारी ज़िंदगी को खा जाता है। तो अगर आपको पता चल जाता है कि ये लालच किस चीज़ से हमें हो रहा है तो उसे आपको तुरंत अपने आप से हटा देना चाहिए।
चलिए अब हम आ गए हमारी पांचवा, पांचवी जो लघु कथा है उस पर। सावधानी हटी और दुर्घटना घटी कहावत के आधार पर मौलिक कथा लिखिए। घर में भी मम्मी पापा, मैं तो अपनी बेटी को बहुत बोलती हूँ, सावधानी हटी और दुर्घटना घटी, यानी कि कोई भी चीज़ होती है, कोई जैसे उसको कहना रिमोट चाहिए, रिमोट उसके हाथ में टीवी का रहेगा और जैसे जरा सा ध्यान हटता है कोई दूसरा उसका रिमोट लेके भाग ले जाएगा। तो मैं इसी कहती हूँ सावधानी हटी दुर्घटना हटी, यानी कि उसका ध्यान उस चीज़ से हटा और वो चीज़ उसके पास से गायब हो गई। तो ये तो एक व्यंग के तौर पे हमने उसको बात कह दी, लेकिन अगर आपको इस पे एक मौलिक कहानी, ऐसी कहानी जो आपके वास्तविक जीवन से संबंधित हो, अगर आपको बनानी हो तो आप कैसे बनाएंगे? तो अब चूंकि ये एक उक्ति है तो पहले इस उक्ति का अर्थ देना पड़ेगा, इसका क्या मतलब होता है। सावधानी हटी और दुर्घटना घटी, आपने ये उक्ति जो है ना, अगर आप ट्रैवल करते हो तो ट्रक्स के पीछे अक्सर देखी होगी ये चीज़ आपने लिखी हुई। उक्ति का अर्थ है कि जब सावधानी नहीं बरती जाती तब दुर्घटनाएं घट जाती हैं। मनुष्य आज अपने जीवन में इतना अधिक व्यस्त हो गया है कि वह जल्द से जल्द अपने कार्य पूर्ण कर लेना चाहता है। देश में वाहनों की संख्या में प्रतिदिन वृद्धि होती जा रही है। सड़कों पर ट्रैफिक यानी कि परिवहन इतना अधिक हो गया है कि कभी-कभी 15 मिनट की दूरी के लिए 45 मिनट या उससे अधिक का समय लग जाता है। यानी कि ट्रैफिक इतना ज़्यादा है। देखिए हम लोग भी सफ़र करते हैं ना कि आप अगर चीज़ हो तो बहुत छोटा सा समय ही हमको बहुत लंबा लगता है। घंटों जाम में फंसकर व्यक्ति तीव्र गति से वाहनों को चलाते हैं। अब जैसे लगता है अब हम अगर बहुत तेज बहुत देर तक जाम में फंस गए तो हमें लगता है कि हमें अपने गंतव्य तक जल्दी पहुंचना है, तो उस जगह क्या रहता है, जो बाकी रास्ता हमें जो खुला मिलता है उसमें हम बहुत स्पीड से गाड़ी चला लेते हैं, जिससे दुर्घटनाओं की संभावना बढ़ जाती है। क्योंकि जब हम तेज़ी से चला रहे हैं तो हमारा ध्यान कहाँ है कि हमारी मंजिल पे कि हमें जल्दी पहुंचना है, लेकिन रास्ते पर जो है ना हम सावधानी नहीं बरतते और दुर्घटनाएं हो जाती हैं। क्योंकि मनुष्य कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा कार्य कर लेना चाहता है। उसे लग रहा है कि अब जितना समय बचा है तो जितना हमारा लॉस हुआ है टाइम का उसे हम ज़्यादा कवर कर लें, वो ये कोशिश करता है। अत्यधिक ट्रैफिक होने के साथ साथ लोग लापरवाह हो जा, जा रहे हैं। सड़क पर तीव्र गति से वाहनों को चलाते समय लोग ट्रैफिक के नियमों का पालन नहीं करते हैं। दो पहिए वाले वाहनों को चलाते समय हेलमेट आदि का प्रयोग नहीं करते हैं। तो दूसरी ओर कार, बस, स्कूटर आदि चलाने वाले व्यक्ति शराब पी के वाहन चलाते हैं। यही सब खामियां दुर्घटना को अंजाम देती हैं। तो मोस्टली ये जो उक्ति बनाई गई है सड़क दुर्घटनाओं को लेकर बनाई गई कि जरा सी भी अगर हम सावधानी सड़क पर नहीं बरतते हैं तो ये दुर्घटना घट जाती है। तो ये जो उक्ति बनाई गई मेनली किस लिए थी, जब सड़क पर दुर्घटनाएं होती थी उसके लिए।
अब इस पर एक कथा हम देखते हैं, क्या है। अब ध्यान रखिए, मौलिक कथा बनानी है, ऐसी कथा बनानी है जो हम लोग अपने जीवन से कनेक्टेड हो और जो लोग पढ़ें वो अपने आप से कनेक्टेड कर सकें। एक दिन ऐसी ही दुर्घटना सड़क के चौराहे पे हुई जिसमें तेज रफ्तार से चली आ रही कार की साइकिल से टक्कर हो गई। टक्कर होने से साइकिल सवार व्यक्ति सड़क के दूसरी ओर जा गिरा। अब भाई, भाई अगर जोर से अगर मारी जाएगी, रफ्तार से आ रही कार मारेगी तो साइकिल वाला तो उछल ही जाएगा, उसकी साइकिल तो ऐसे भी बहुत दुबली पतली सी एकदम कम वेट की होती है। साइकिल पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गई, कार चालक को बुरी तरह से चोट आई, कार वाले को भी चोट आई, साइकिल को वाले को भी चोट आई, उसकी साइकिल भी तबाह हो गई। यह दुर्घटना तीव्र गति से वाहन चलाते व ट्रैफिक नियम का पालन ना करने से हुई। बहुत तेजी से गाड़ी चलाना और ट्रैफिक नियम का पालन ना करने से हुई। घटनास्थल पर उपस्थित लोगों ने दोनों व्यक्तियों के पास के ही अस्पताल में पहुंचाया। अब दोनों को ही घायल हुए थे तो उठाया और अस्पताल में पहुंचाया। घटनास्थल पर पुलिस कुछ देर पश्चात पहुंची पहुंची। क्यों होता है कि भाई हर जगह तो पुलिस मौजूद नहीं थी, जैसे इन्फॉर्मेशन होती है पुलिस आ जाती है। पुलिस ने उन व्यक्तियों का पूरा ब्यौरा लिखा और साथ ही कुछ चश्मदीद गवाहों से पूछताछ कर रिपोर्ट तैयार करी। अब पुलिस अगर पहुंची है, वारदात हुई है तो उसे रिपोर्ट बनाना पड़ता है। अब रिपोर्ट क्या है, जो दो दो लोगों को जो चोट लगी है उनसे भी बयान लिए और बाकी जिन लोगों ने ये घटना देखी उनसे भी बयान लिए गए। अस्पताल में पीड़ित व्यक्तियों का इलाज कराया गया। इस दुर्घटना ने सभी को एक सीख दी, जैसे ही सावधान सावधानी हटती है वैसे ही दुर्घटना घटती है। अब वो क्या हुआ, कार चालक बहुत तेज रफ्तार में था, उसकी उसकी नज़र जैसे ही, अब एक तो रफ्तार तेज, ऊपर से वो इतनी तेज, उसने ध्यान नहीं दिया और ये दुर्घटना घट गई। अब इस पूरी कहानी को हमने देख लिया, पढ़ लिया, समझ में आया, ये एक वास्तविक घटना किसी ने देखी हो उस पर आधारित थी। अब इस पर सीख क्या मिल रही है, देखिए, हमें जिन निजी वाहनों का प्रयोग कम से कम करना चाहिए, सड़क पर चलते समय मोबाइल आदि का प्रयोग नहीं करना चाहिए। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि दुर्घटना होने पर हमें घायल व्यक्ति की सहायता करनी चाहिए। अगर कहीं भी, भी दुर्घटना हुई है, कोई घायल है, तो हम अगर मदद कर सकते हैं तो हमें करनी चाहिए। उसे जल्द से जल्द अस्पताल ले जाना चाहिए ताकि उसकी जान बचाई जा सके। यह प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य और दायित्व होना चाहिए। अतः सड़क पर वाहनों को चलाते समय हमें हमेशा निम्न उक्ति का स्मरण करना चाहिए, दुर्घटना से देर भली। उक्ति हमारी क्या थी कि सावधानी हटी दुर्घटना घटी, यानी कि हमने अगर जरा सी भी सावधानी नहीं बरती तो दुर्घटना घट जाती है। तो यानी कि जब हमें सड़क पर चलते समय जो नियम है उनका पालन करना चाहिए। और इसीलिए उन्होंने बोला है कि दुर्घटना से देर भली। कब हम लोग क्या होता है, हम लोग अपने अपनी जो मंजिल है वहाँ तक जल्दी पहुँचना चाहते हैं, इसलिए रफ्तार तेज कर लेते हैं अपनी गाड़ियों की, और उसी तेजी के चक्कर में कि हमको देर ना हो जाए दुर्घटना घट जाती है। तो वही चीज़ उन्होंने बोला, दुर्घटना से देर भली, दुर्घटना हो जाए उससे अगर अपने जगह पर आप देर से भी पहुँचते हैं तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं होती है।
अब प्रश्न संख्या छह है, करत करत अभ्यास के जड़मति हो सुजान, प्रस्तुत कथा को आधार बनाकर एक कथा लिखिए। क्या है? करत करत अभ्यास से, यानी कि अभ्यास करते करते, यानी कि प्रैक्टिस करते करते भी जड़मति होए सुजान, यानी कि मूर्ख से मूर्ख व्यक्ति भी जो है वो निपुण हो जाता है, समझदार हो जाता है। अब ये चूंकि एक उक्ति है तो सबसे पहले इसका हमें क्या देना पड़ेगा, इसका अर्थ देना पड़ेगा। करत करत अभ्यास के जड़मति होए सुजान, उक्ति का अर्थ है निरंतर अभ्यास करने से मूर्ख से मूर्ख व्यक्ति भी सफलता प्राप्त करता है। हम कहते हैं ना, कोई आपसे कोई काम एक बार नहीं हो रहा है, दो बार नहीं हो रहा है, तीन बार नहीं हो रहा है, आप हिम्मत नहीं हारो, करो, क्योंकि जितना हम प्रैक्टिस करेंगे हमें चीज़ें उतनी ही आसान लगने लगती हैं और हमसे बनने लगती हैं। कालिदास निरंतर अभ्यास के द्वारा ही उच्च स्तरीय विद्वान बन पाए थे। कालिदास की कहानी आप सभी जानते हैं कि वो एक महामूर्ख थे, लेकिन अभ्यास करने से ही वो क्या हुए, इतने बड़े विद्वान बने। वहीं अर्जुन महान धनुर्धर बने, उनको भी धनुष चलाना नहीं आता था, लेकिन प्रैक्टिस करने से ही वो कितने बड़े धनुर्धर बने। तो केवल अपने परिश्रम और अभ्यास के बल पर प्राचीन काल से ही ऋषि मुनियों द्वारा आ, हम परिश्रम और अभ्यास के महत्व को देख व समझ सकते हैं। आप बहुत सारे उदाहरण ऐसे हैं कि जहां पर परिश्रम और मेहनत करने से जो है और लगातार परिश्रम करने से हमें सफलता प्राप्त होती है। ऋषि मुनियों द्वारा ये बात साबित की गई है और हम लोगों ने ये देखी भी, अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में भी आप देखो, अगर कोई सम आपका मैथ्स का नहीं बन रहा है, आपको नहीं आ रहा है, आप नहीं कर पा रहे हो, तो फिर आप क्या करते हो, आप छोड़ देते हो कि नहीं हम नहीं करेंगे। लेकिन नहीं, आपको छोड़ना नहीं है, उसकी प्रैक्टिस करो, एक बार करो, दो बार करो, तीन बार करो, आपको अपनी मिस्टेक समझ में आने लगेगी, आप सुधारते जाओगे और यकीन मानो कि वो आपसे बन जाएगा। तो यही क्या है, प्रैक्टिस करने से चीज़ें हमें समझ में आती हैं। आज के आधुनिक युग में भी परिश्रम और अभ्यास की महत्ता उतनी ही अधिक है। तो ज़रूरी नहीं है कि ऋषि मुनियों ने ये बात कही थी तो तभी तक सत्य है, आज के समय में भी है, आज भी हमें जो है उतना ही परिश्रम करना चाहिए, तभी हम चीज़ों को अच्छे से प्राप्त कर सकते हैं। अब इस पे कथा देखिए क्या है। एक बालक था, वह पढ़ लिख नहीं सकता था, उसके सहपाठी उसका मजाक उड़ाते थे। वह बहुत दुखी था, परेशान होकर वह किसी ज्योतिषी के पास गया। ज्योतिषी होता है जो हमारा भविष्य बताता है, उसके पास गया। ज्योतिषी ने कहा, तुम पढ़ नहीं पाओगे, तुम्हारे हाथ में विद्या की रेखा नहीं है। वो पढ़ नहीं पाता था, इस बात से परेशान था। उसने कहा कि चलो ज्योतिषी को हाथ दिखाते हैं, वो बताएगा हमारा भविष्य कि हम पढ़ पाएंगे कि नहीं। तो ज्योतिषी ने सीधा मना कर दिया कि तुम नहीं पढ़ पाओगे क्योंकि तुम्हारे हाथ में विद्या की रेखा है ही नहीं। एक दिन रास्ते में जाते हुए उसने कुएं की जगह पर रस्सी के निशान को देखा। क्या देखा? कुआं होता है ना, कुएं में तो जब पानी निकाला जाता है तो एक तो पहले ऐसे करके ऊपर गरारी बनी होती थी तो उसमें से निकाला जाए, लेकिन नहीं होता है तो क्या होता है, जो कुएं की ऐसे बाउंड्री बनी होती है उसी पे करके रस्सी खींची जाती है। तो उसने देखा तो जहाँ रस्सी खींचने का निश था ना, खींचा जा रहा था, वहाँ रस्सी के रगड़ से धीरे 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 पत्थर में गड्ढा हो गया था। तो एक निशान देखा, रस्सी का निशान देखा के तात्पर्य मतलब जब ऐसे करके खींचा गया तो वो रस्सी के निशान उस पत्थर पर बनते गए। उसने सोचा यदि कठोर पत्थर पर निरंतर रस्सी रगड़ के निशान पड़ सकते हैं तो मैं भी निरंतर अभ्यास करके पढ़ कर विद्वान बन सकता हूँ। मतलब पत्थर इतना कठोर होता है, रस्सी इतनी सॉफ्ट होती है, अगर रस्सी की रगड़ से पत्थर घिस सकता है तो मैं अगर अभ्यास करूँ निरंतर तो मैं भी बहुत कुछ सीख सकता हूँ। फिर उसने पढ़ाई का अभ्यास किया और एक बड़ा विद्वान बन गया। फिर उसने ये चीज़ सोची और उसने निरंतर अभ्यास करना शुरू किया और वो बहुत बड़ा विद्वान बन गया। निरंतर अभ्यास व्यक्ति की कार्यकुशलता को निखारता है। अभ्यास के दौरान कभी-कभी नकारात्मक भाव भी उत्पन्न होते हैं। हमसे लगता है कि हमें नहीं होगा, निगेटिव थिंकिंग आने लगती, नहीं होगा, हम नहीं कर पाएंगे, ऐसा होता है, सभी के साथ होता है। परंतु उसे स्वयं पर हावी नहीं होने देना चाहिए। वो निगेटिव थिंकिंग क्या है, मुझे अपने आप पर हावी नहीं होने देना। हमें कहना कि कैसे नहीं होगा, हम करेंगे, हमसे होगा, बनेगा, क्योंकि वह विकास के पथ में बाधा उत्पन्न करता है। निगेटिव थिंकिंग क्या होती है, हमें आगे बढ़ने से रोकती है। अभ्यास के द्वारा व्यक्ति अपनी बाधाओं का डट कर मुकाबला करता है तथा विषम परिस्थितियों पर नियंत्रण पा लेता है। अभ्यास ही व्यक्ति को कर्तव्य के पथ पर ले जाता है। एक सफलता प्राप्त एवं सफलता प्राप्त करने में सहायता करता है। कोई भी व्यक्ति सर्वगुण संपन्न नहीं होता, ना ही ज्ञान का भंडार लेकर पैदा होता है। एक छोटा सा बच्चा देखिए जिसे खाना, दूध पीना तक नहीं आता, यानी कि वो कुछ नहीं कर सकता, उसको कुछ भी नहीं आता, हम ये जानते हैं। लेकिन धीरे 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 देखिए वो अभ्यास करते करते वो खाना भी सीख पा, दूध पीना भी सीख लेता है, खाना खाना भी सीख लेता है, चलना सीख लेता है, बोलना सीख लेता है, अपनी बात को मनवाना सीख लेता है, धीरे धीरे पढ़ना सीख लेता है, सब कुछ करता है ना। कैसे करता है वो? वो बार बार प्रैक्टिस करने से ही करता है ना। तो वही चीज़ यहाँ पे बताई कि कोई भी व्यक्ति सर्वगुण संपन्न होकर यहाँ पैदा नहीं होता। कोई भी जो भी पैदा होता है उसके अंदर वो कुछ भी करने की नहीं क्षमता होती। हर बच्चा रोता हुआ आता है जो दूध भी नहीं पीना सीख सकता, जानता है, तो वो क्या होता है, सब कुछ इस दुनिया में आके सीखता है। तो यही उदाहरण लेके चलिए कि हम भी अब जब हमें कुछ नहीं आता था तो हमने इतना कुछ सीख लिया, तो अब और कौन सी ऐसी चीज़ है जो हम नहीं सीख सकते। अब इससे सीख क्या मिलती है, देखिए क्या है, हमें निरंतर अभ्यास के द्वारा अपने ज्ञान को बढ़ाने का प्रयास करना चाहिए। अपनी योग्यता पर विश्वास तो होना चाहिए, किंतु अति विश्वासी नहीं होना चाहिए, इसलिए कहा गया है। मतलब हमें मेहनत करते रहना चाहिए, अपनी योग्यता पर विश्वास होना चाहिए, मगर अति विश्वासी नहीं, यानी कि कॉन्फिडेंस होना चाहिए, ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना चाहिए। इसलिए क्या कहा गया है, करत करत अभ्यास के जड़मति होए सुजान, रसरी आवत जात रे सिल पर परत निशान। तो यानी कि रस्सी अगर हम बार बार खींचते हैं तो सिल अर्थात पत्थर पे भी निशान पड़ जाते हैं।
अब है प्रश्न संख्या सात, अभिमान विश्वास का कारण है। क्या है? सॉरी सॉरी अभिमान विनाश का कारण है। हम अगर घमंड करते हैं तो वो हमारे विनाश का सबसे बड़ा कारण होता है। अब यहाँ पर आप रावण का सबसे बड़ा एग्जाम्पल ले सकते हैं कि रावण बहुत बड़ा ज्ञाता था, बहुत बड़ा शिव भक्त था, बहुत बड़ा वेद वेद ज्ञाता था, सब कुछ वो जानता था, लेकिन जहाँ उसके अंदर अहंकार आया और वही उसके विनाश का कारण बना था। देखिए क्या है, अभिमान विनाश का कारण है। सबसे पहले इस उक्ति का हमें अर्थ बताना है। अभिमान विनाश का कारण, इस उक्ति का अर्थ है कि घमंड और अहंकार व्यक्ति को विनाश की ओर ले जाता है। एक होता है कि हमें इस चीज का विश्वास है कि हम कर सकते हैं, और दूसरा इस चीज का घमंड होना कि नहीं हम ही कर सकते हैं, ये घमंड हो जाता है। एक होता है ना कि हम नहीं, हम कैसे नहीं कर सकते, हम कर लेंगे, तो ये हमें विश्वास है अपने अंदर, लेकिन हम ही कर सकते हैं, हमारे अलावा कोई नहीं कर सकता, तो ये क्या होता है, एक घमंड हो जाता है। अभिमान विनाश का कारण होता है, ये बिल्कुल सटीक कथन है। महाभारत, रामायण आदि धार्मिक ग्रंथों में इस तथ्य को उजागर किया गया है। रावण ज्ञानी, बलशाली, शक्तिशाली होते हुए भी अपने अभिमान अहंकार के कारण अज, अजय रहा। रावण का अहंकार उसके पतन का कारण बना। ऐसी ही एक कथा अभिमानी व्यक्ति के घमंड को चूर करती है। तो यहाँ पर हमने रावण के उदाहरण के माध्यम से आपको बताया कि वो इतना बड़ा था कि वो अजय था, उसे उसके ऊपर किसी ने भी जय प्राप्त नहीं करी थी, लेकिन इस घमंड के कारण ही उसका विनाश हुआ जाके। अब इस पे कथा देखिए क्या है। एक नगर में दो अत्यंत धनवान व्यक्ति रहते थे। एक व्यक्ति का स्वभाव विनम्र था, वहीं दूसरा व्यक्ति धनी होने के कारण अभिमानी था। मतलब धनी, अब देखिए क्या था, दोनों अत्यंत धनी थे, लेकिन एक के अंदर धनी होने के कारण अभिमान था मगर दूसरे को नहीं था। अभिमानी व्यक्ति किसी की सहायता नहीं करता था, जो घमंडी था वो किसी की सहायता नहीं करता था। उसे अपने बड़प्पन पर घमंड था कि हाँ भाई मैं इतना धनी हूँ, इस बात को वो बहुत घमंडी था। वहीं दूसरी ओर विनम्र धनी व्यक्ति विनम्रता पूर्वक सबकी सहायता करने में हमेशा तत्पर रहता था। और दूसरा जो विनम्र व्यक्ति था कि भी चलो हमारे पास पैसा है तो हम दूसरे की मदद क्यों ना करें, वो हमेशा तत्पर रहता था। एक दिन अचानक रात को अभिमानी व्यक्ति की कि सांप का, के काटने से तबीयत बिगड़ने लगी। रात में वो जो अभिमानी धनवान व्यक्ति था ना, उसको सांप ने काट लिया और उसकी तबीयत बिगड़ने लगी। उस समय उसके पास घर का कोई सदस्य नहीं था, वो दर्द से कराह रहा था। सांप का जहर उसके शरीर में फैलता जा रहा था। तभी एक गरीब किसान ने वहां से गुजरते हुए घर से आ रही आवाज सुनी। पास जाकर देखा तो उस अभिमानी व्यक्ति की बिगड़ती हालत को देखा।
भाई कोई नहीं था घर में, कौन देखता। तो जब वो पास से गुजरा वो किसान, तो उसने आवाज़ सुनी तो अंदर गया तो देखा कि भाई उसकी हालत बहुत ज़्यादा बिगड़ रही है सांप काटने से। उसने तुरंत सांप का विष निकाला और विनम्र धनी व्यक्ति को सूचित किया। वह उसी समय उस व्यक्ति को अस्पताल ले गया तथा उसकी जान बचा ली। तभी अभिमानी व्यक्ति को अपने अभिमान पर पश्चाताप हुआ। उसने सबसे माफ़ी मांगी और सबको धन्यवाद किया कि देखिए, जब हमें ज़रूरत पड़ती है तो ये पैसा काम नहीं आता, ये लोग जो होते हैं वो काम आते हैं, और ये लोग काम तब आते हैं जब उस पैसे के ज़रिए हम उनकी मदद करते हैं। तो यहाँ पर हम उनकी मदद सभी जितना लोगों के साथ हम विनम्र रह सकेंगे, लोगों के साथ हम अच्छा व्यवहार करेंगे, तो वो पलट के हमारे साथ ज़रूर आता है। जब हमें मदद की ज़रूरत होती है, हमें किसी के साथ की ज़रूरत होती है, तो ऐसे ही लोग हमारी मदद करते हैं। अब इस पूरी कथा से हमें सीख क्या मिली? वस्तुतः यह कथा हमें संदेश देती है कि जो लोग घमंड और अहंकार में रहते हैं उनका सर्वथा सर्वनाश होता है, और जो व्यक्ति शक्तिशाली बलशाली होने पर घमंड ना करके सबकी सहायता करते हैं वे सर्वथा विजयी होते हैं। जो हमेशा मदद करते हैं वो क्या होते हैं? वो हमेशा जीतते हैं। तो हमेशा आपको कभी घमंड नहीं करना है कि हमारे पास ये है, हमेशा दूसरों की मदद करते रहना है। अब आते हैं प्रश्न संख्या आठ पे। एक मौलिक कथा लिखिए जिसका आधार निम्नलिखित उक्ति है, जान बची तो लाखों पाए। अब एक उक्ति क्या दी गई है? जान बची तो लाखों पाए, इस पे एक कथा लिखनी है। तो अब उक्ति है तो सबसे पहले अर्थ बताना पड़ेगा। जान बची तो लाखों पाए उक्ति का अर्थ है कि किसी झंझट से मुक्ति पाना, मतलब हम किसी में फंसे थे और उससे निकल के हम बाहर आ गए। इस उक्ति को निम्न कथा के माध्यम से अच्छी तरह समझा जा सकता है। कभी कभी होता है ना, हम किसी ऐसे काम में फंस जाते हैं कि हमारा मन नहीं लगता, वहां से निकल आओ तो राम, जान बची तो लाखों पाए। और इसको पूरी उक्ति करें तो क्या होता है, जान बची तो लाखों पाए, घर लौट के बुद्धू घर को आए। तो चलिए देखते हैं इस पे जो कथा क्या है। पिछले वर्ष मैं सपरिवार केदारनाथ की यात्रा पर गया था। हम बस में सवार थे। बस में लगभग 25 यात्री थे। मेरे सामने वाली सीट पर एक दंपत्ति छह माह के बेटे के साथ बैठे थे। छह महीने का छोटा सा बच्चा था। मेरे पीछे सीट पर दो अस्त व्यस्त वेशभूषा वाले युवक बैठे थे। मतलब जो उनकी जो मतलब जो पहनावा था वो ज़्यादा अच्छा नहीं था, बहुत उलझा सा टाइप का था। उनके क्रियाकलापों ने मुझे उन पर कुछ शक किया। उनकी जो हाव भाव एक्टिविटीज़ थी वो ऐसा लगा कि कुछ शक्की था, ये आलोक गड़बड़ है। बस दुर्गम पहाड़ियों से गुजर रही थी। कभी कभी भय से शरीर में कंपन सा होता है। केदारनाथ बहुत ऊंचे पहाड़ों पर बसे हुए हैं, तो वहाँ तक जब हम बस से जाते हैं तो बहुत गहरी गहरी खाइयाँ आती हैं, रास्ते बहुत सकरे हैं, तो जब ये सारी चीज़ें देखते हैं तो डर लगता है। अचानक रात चार बजे के आसपास मुझे कुछ हिलने का आभास हुआ। मैंने देखा पीछे वाली सीट पर बैठा एक युवा महिला के गहने चुरा रहा था। जो पीछे बैठा था वो, जैसे सभी लोग सो गए थे, तो वो क्या हुआ, धीरे से गहने वहने निकालने का काम कर रहा था। मेरे शोर मचाने पर उस युवक को उन युवकों की पिटाई की गई और बस से उतार दिया गया। क्या हुआ, अब जब मैंने शोर दिया कि भाई गहने चुरा रहा है तो भाई सबने उनको पीटा और नीचे उतार दिया। बस अपने गंतव्य स्थल की ओर चल पड़ी। तभी छह बजे बस अचानक चलते चलते रुक गई क्योंकि सड़क पर पत्थर पड़ा था। हम कुछ समझ पाते इससे पहले ही चार पांच युवकों ने बस पर धावा बोल दिया। उनमें वो दो युवक भी शामिल थे, यानी कि जो बस में बैठे हुए थे वो चार, उन चार पांच युवकों में से भी एक थे। इस हाथापाई में ड्राइवर ने बस चला दी ताकि दो किमी दूर स्थित पुलिस चौकी तक पहुंच सके। अब क्या हुआ कि आप यहाँ देख रहे हो ना, दो युवक शामिल थे, जो चार पांच आए थे वो ही शामिल थे। अब उनसे क्या, उन्होंने आया भाई लूटने की कोशिश करी तो उनसे हाथापाई हुई, तो ड्राइवर ने बस चला दी कि आगे भाई पुलिस थाना है वहां रोकेंगे जाके। चौकी के पास पहुंच सके पर युवकों ने ड्राइवर को मारा और लूटपाट करने लगे। ड्राइवर को भी मारा और बस रोक दी। इस घटनाक्रम में बस का नियंत्रण बिगड़ गया और बस खाई में फंस गई। अब बस का नियंत्रण गया और खाई होती वहाँ बहुत गहरी गहरी खाई है, तो वहाँ वो खाई में फंस गई। उनमें से उनमें वे दो युवक और दंपत्ति का बालक बस से नीचे गिर गए। दोनों युवक गहराई में गिरने पर प्राण गंवा बैठे। तो जो दो युवक पहले गाड़ी में बैठे थे, जो गहने चुराते हुए पकड़े गए थे, उतार दिया गया था, वो दोनों जो है खाई में गिर गए और मर गए। और जो है दंपत्ति दंपत्ति का बालक भी बस से नीचे, वो छह माह का जो बच्चा था वो भी बस से गिर गया, परंतु बालक एक झाड़ी में फंस गया और उसकी जान बच गई। और जो बालक गिरा, वो झाड़ियां थी वहां पे होती बहुत सारी, वो उसमें फंस गया और वो बच गया, वो नहीं गिरा। लेकिन दो जो लड़के थे जो लूटपाट कर रहे थे वो नीचे गिर गए और उनकी जान चली गई। तभी किसी के द्वारा सूचना देने के कारण वहां पुलिस पहुंच गई और बाकी लुटेरों को गिरफ्तार करके ले आई। मुझे और ड्राइवर को थोड़े उपचार के बाद अस्पताल से जाने दिया गया। भाई जिसको मारपीट में चोट लगी थी उनको जो उपचार किया गया और वापस घर जाने दिया गया। ड्राइवर और हम सभी यात्री पुनः केदारनाथ की ओर रवाना हो गए। सब यात्री उस बच्चे में साक्षात परमात्मा का अनुभव कर रोमांचित हो रहे थे। उन्हें लगा था कि ये छोटा सा बच्चा जो है वो बाबा भोलेनाथ का ही आशीर्वाद लेकर हमारे सामने आया है। दंपत्ति के चेहरे पर भय प्रतीत हो रहा था, परंतु दंपत्ति की सच्ची भक्ति भावना ने उनके बच्चे की जिंदगी बचा ली थी और उस दुष्कर्मी युवकों को अपने कर्मों की सजा भोगनी पड़ी थी। उन्होंने गलत काम किया था, इसलिए उन्हें इस तरीके की सजा अपने प्राण गंवाकर भोगनी पड़ी। उस बालक को सुरक्षित देखकर मुझे पूर्ण विश्वास हो गया। जाको राखे साइयां मार सके ना कोई, बाल न बांका कर सके जो जग बैरी हो जाए। यानी कि अगर ईश्वर की कृपा है तो कोई मेरा बाल भी बांका नहीं कर सकता, चाहे पूरा जग ही मेरा दुश्मन क्यों ना हो जाए। इस घटना के उपरांत परमपिता के प्रति मेरी श्रद्धा और विश्वास में और अधिक वृद्धि हो गई। अब ये सारी घटना देखने के बाद ईश्वर के प्रति मेरा विश्वास था तो, मगर और ज्यादा बढ़ गया कि ईश्वर हमेशा हमारे आसपास में मौजूद रहते हैं।
अब हम आ गए प्रश्न संख्या नौ पर। क्या दिया है? एक मौलिक कथा लिखिए जिसका आधार निम्नलिखित उक्ति हो। क्या है उक्ति? परिश्रम ही सफलता का सोपान है। यानी कि अगर हम मेहनत करते हैं तो ही हमें सफलता प्राप्त हो सकती है। इस पर हमें एक कथा लिखनी है। क्या है उक्ति? अब चूंकि उक्ति है तो हमें अर्थ तो देना पड़ेगा। परिश्रम ही सफलता का सोपान है, इस उक्ति का अर्थ है कि मेहनत करने से ही सफलता मिलती है। वर्तमान युग कर्म प्रधान है। प्रत्येक इंसान अपने कर्म और मेहनत के बल पर ही अपना भविष्य निर्मित करता है। कुछ लोग जन्मजात प्रतिभाशाली होते हैं, परंतु वे निरंतर कठिन मेहनत के बल पर ही कामयाबी पाते हैं। जो परिश्रम से जी चुराते हैं वे अपने जीवन को बर्बाद कर लेते हैं। कुछ लोगों के पास हुनर होता है तो उसका परिश्रम करके वो उसका हुनर का सही इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जिनके पास हुनर नहीं होता वो भी परिश्रम करके अपने जीवन को अचीव में बहुत कुछ पा सकते हैं। लेकिन जो परिश्रम करना ही नहीं चाहते, जी चुराते हैं, उनको अपने जीवन में कुछ भी प्राप्त नहीं हो सकता है। तो ये हो गया उक्ति का अर्थ। अब आते हैं इस पर, इस विषय को और बेहतर समझने के लिए कथा प्रस्तुत है। कथा देखिए क्या है। मेरे मित्र के बड़े भाई ने वर्ष उन्नीस सौ तिरानबे में एलएलबी की परीक्षा पास की, परंतु घर की आर्थिक स्थिति ठीक ना होने के कारण उन्होंने आगे की पढ़ाई छोड़कर नौकरी करनी आरंभ कर दी और साथ-साथ प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी भी करते, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं वो भी वो कर, करते रहे साथ में। वर्ष 2005 तक नियमित अध्ययन और मेहनत के बावजूद उन्हें कामयाबी नहीं ली मिली। अब वो लगातार मेहनत कर रहे कर रहे थे, लेकिन उन्हें कोई भी कामयाबी या कोई भी अचीवमेंट नहीं मिल रहा था, परंतु उन्होंने हार नहीं मानी। एक वकील के अधीन कार्य करते हुए उन्होंने L L L L M यानी कि अब उसकी मास्टर्स करा उन्होंने की परीक्षा दी और प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण हुए। उसके बाद पुनः एक अध्यापक के परामर्श से परीक्षाओं की तैयारी आरंभ कर दी और उन्होंने फिर से जो है वो परीक्षाएँ देना शुरू कर दिया। उन्हें सफलता मिली, उन्होंने क्लर्क की नौकरी प्राप्त करी। अब थोड़ा आर्थिक स्थिति में सुधार हो गया था, परंतु मन में अभी भी जज बनने की इच्छा शक्ति कम नहीं हुई थी। क्लर्क की नौकरी तो मिल गई, लेकिन वो चाह रहे थे कि जब मेरे अंदर इतना प्रतिभा है तो मैं और, उनके अंदर अच्छा था कि वो जज बन जाएं। उन्होंने पुनः स्वयं को अध्ययन करने के लिए तैयार किया। दिन में कार्यालय से आने के बाद वे रात 12 से 2 बजे तक प्रतिदिन मेहनत और लगन से परीक्षा की तैयारी करते थे। अपने शुरू के प्रयासों में उन्हें असफलता मिली, मतलब पहले जब इन्होंने एग्जाम अटेम्प्ट किए तो उनको जो है अचीव वो पास नहीं हो पाए, वो असफल हो गए।
वह मायूस तो हुए, परंतु स्वयं पर उन्हें पूरा विश्वास था। अपने अंतिम प्रयास को लक्षित करते हुए उन्होंने तीन महीने के लिए कार्यालय से अवकाश लेकर दिन रात अथक परिश्रम किया और परीक्षा दी। अब क्या हुआ कि भाई वो दिन में जॉब कर रहे थे, रात में पढ़ाई कर रहे थे, लेकिन उन्हें लगा कि शायद अभी भी कहीं कुछ कमी बाकी है, तो उन्होंने फिर तीन महीने की जॉब से छुट्टी ली, वहाँ से अवकाश लिया और लग के उन्होंने अपनी पढ़ाई करी और एग्जाम दिया। दो महीने पश्चात रिजल्ट आया। इस बार उनकी मेहनत और विश्वास का फल उन्हें मिला। उन्होंने प्रथम रैंक के साथ जज की परीक्षा पास की और परमात्मा की कृपा से उनको हमारे शहर में ही पद संभालने का अवसर मिला। नियमित अभ्यास, कठोर परिश्रम और, और आत्मविश्वास ने उन्हें लक्ष्य की प्राप्ति करी। तो किस तरीके से उन्होंने परिश्रम किया और सफलता प्राप्त करी। देखिए, जब हम कोई चीज़ अचीव करना चाहते हैं तो हमारे जीवन में बहुत सारे हर्डल्स आते हैं, बहुत सारी परेशानियां आती हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि उन परेशानियों से हार के हमें बैठ जाना है। हमें तब भी लगातार मेहनत करनी है, तभी हम सफलता प्राप्त कर सकते हैं। अब इस कहानी से हमें सीख क्या मिलती है? इस कथा से हमें सीख मिलती है कि परिश्रम कभी निष्फल नहीं होता, मेहनत करने से ही सफलता पाई जा सकती है। ठीक ही कहा गया है, परिश्रम ही सफलता का सोपान है, यानी कि आप परिश्रम करोगे तभी सफलता आपके पास में आएगी। अब हमारे पास है प्रश्न संख्या दस। अब यहाँ पर क्या दिया गया है, एक कथा लिखिए जिसका आधार निम्नलिखित उक्ति हो, वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे। तो यहाँ पर क्या है, विचार लो कि मृत्यु ना हो, मृत्यु हो, मृत्यु से डरो नहीं, वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे। तो अब यहाँ पर ये उक्ति दी है, वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे। इस उक्ति पर आपको क्या करना है, एक कथा बनानी है, लेकिन उससे पहले हमें क्या करना है, इस उक्ति का अर्थ बताना पड़ेगा। वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे, अर्थात जो मनुष्य दूसरे मनुष्य के संकट को देखकर अपने प्राणों की परवाह किए बिना उसकी हार हर प्रकार से मदद करे, यानी कि हम जितना मान लें मुसीबत में है तो हम हर तरीके से उसकी मदद करें, वही सच्चे अर्थों में मनुष्य कहलाने के योग्य है। वह मनुष्य देवता के समान है और वही श्रेष्ठ मानव है। ऐसी ही एक घटना कुछ दिन पहले घटी जिसने मेरे मन मस्तिष्क को बहुत ज़्यादा प्रभावित किया। अब एक घटना जो घटी वो प्रभावित करी, तो चलिए घटना को हम कथा ही बना देते हैं। तो देखिए कथा क्या है। पिछले महीने मैं अपने परिवार के साथ मनाली घूमने गया था। बस में हमारे साथ तीस छात्रों का एक समूह भी था। होता ना ग्रुप में बच्चे जाते हैं, तो उसी तरीके से तीस छात्र थे जो अपने दो अध्यापकों के साथ पिकनिक मनाने आया था। तो ट्रिप था स्कूल की तरफ, टीचर्स भी थे।
हमने दो दिन एक साथ गुजारे और विभिन्न दर्शनीय स्थलों के दर्शन किए। तीसरे दिन हम सब एक साथ व्यास नदी के समीप भ्रमण के लिए गए। मेरे पिताजी ने नदी के बीच जाने से मना किया। अब नदी के पास हम गए तो उन्होंने बोला कि नहीं, नदी के पास, नदी के बहुत ज़्यादा नज़दीक नहीं जाना है। परंतु उस समूह के पंद्रह छात्र नदी के बीच जाकर फोटोग्राफी करने लगे। अब देखिए, कहते हैं ना, बड़े जो चीज़ कहें तो मानना चाहिए, तो वही हुआ यहाँ पर। तो क्या हुआ, वो पंद्रह छात्रों ने बात नहीं सुनी, वो नदी के बीच में चले गए फोटोग्राफी करने के लिए। समय उपरांत अचानक तीव्र गति से नदी का जलस्तर बढ़ गया। अब क्या होता है कि जब नदियों का जलस्तर कैसे बढ़ता है, एकदम पहाड़ों पे बहुत तेज बारिश होने लगती है तो हमें तो वो बारिश नहीं दिख रही है, लेकिन वो पानी जब बहते हुए नीचे आता है तो एकदम से नदी का लेवल बढ़ता है। तो वही हुआ, एकदम से लेवल बढ़ गया पानी का। सभी छात्र चिल्लाने लगे, चारों ओर हाहाकार मच गया। छात्र खुद को बचाने के लिए विशाल पत्थर को पकड़ पकड़े थे। कोई भी छात्रों को बाहर निकालने की हिम्मत नहीं कर पा रहा था। अब वो जो पंद्रह छात्र नदी के बीच गए थे, अचानक वाटर लेवल बढ़ने से वो वहीं फंस गए और एक पत्थर को पकड़कर अपनी जान बचाए हुए थे। अब चूंकि लेवल इतना बढ़ा था कि कोई भी उनकी मदद ही नहीं कर पा रहा था कि भाई हम कैसे मदद करें। तभी अचानक दो युवा फरिश्ते बनकर आए और नदी में कूद गए। उन्होंने कठिन संघर्ष करके उन छात्रों को रस्सी द्वारा बाहर निकाला। अब अंतिम छात्र को निकालना शेष था, जो पंद्रह में से सब निकल रहे, लेकिन एक बचा हुआ था। बचाव करने वाला एक युवक बेहद थक चुका था, किंतु उसने हिम्मत नहीं हारी और उस छात्र को किनारे तक पहुंचा दिया। लेकिन काल के चक्र में वह स्वयं को ना बचा सका। क्योंकि वो बार बार जा रहा था, आ रहा था, लेकर आ रहा था, तो वो खुद थक गया था। उसने उस बच्चे को तो बचा लिया, पंद्रह जो आखिरी बच्चा बचा था, लेकिन खुद की जान नहीं बचा पाया, क्योंकि थका था तो पानी से संघर्ष नहीं कर पाया। अंतिम लहर की तेज गति से वह लहरों में समा गया। अगले दिन उसका शव गोताखोरों को प्राप्त हुआ। वह युवा अपने प्राणों की परवाह किए बिना पंद्रह पंद्रह छात्रों की जान बचा गया था। मतलब उसने अपनी जान गंवा दी, लेकिन उन सभी बच्चों को बचा लिया था उसने। इस पूरे दृश्य ने सबकी आंखों को नम कर दिया और यह ना भूलने वाली घटना हमारे मन मस्तिष्क में कैद हो गई। उस युवा के त्याग ने हमें नमन करने को मजबूर कर दिया और उसके इस साहसिक कार्य पर यह कहावत चरितार्थ होती है, वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे। अर्थात उसने दूसरे मनुष्य की जान बचाने के लिए अपनी जान को न्यौछावर कर दिया। अब इस पर हमारी हमको सीख क्या मिल रही है, क्या हम सीखते हैं इससे? इस कथा से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें जीवन में परोपकार को अपनाना चाहिए। परोपकार यानी कि दूसरों का उपकार करना चाहिए तथा दूसरों की सहायता करनी चाहिए, क्योंकि वास्तव में वही मनुष्य है जो दूसरों की संकट में सहायता करता है। तभी मनुष्यता है, क्योंकि भाई हमको मनुष्य जीवन मिला क्यों? क्योंकि हम दूसरे की सहायता कर सकते हैं। पशु तो खाली अपने ही लिए जी सकता है, हम क्या है, हम दूसरों की सहायता कर सकते हैं, तो एक्चुअल में हमें वो काम करना चाहिए।
अब आ गई प्रश्न संख्या 11। अब इस पे क्या है, एक मौलिक कथा लिखिए जिसका आधार निम्नलिखित उक्ति हो, दूर के ढोल सुहावने, यानी कि दूर के ढोल सुहावने, इस पर हमें एक उक्ति लिखनी है। क्या है जो ये है उक्ति दी गई है, इस पर कथा लिखनी है और सबसे पहले हमें क्या लिखना पड़ेगा, उक्ति का अर्थ बताना पड़ेगा। दूर के ढोल सुहावने, इस उक्ति का अर्थ है कि दूर से सब आकर्षक और लुभावना लगता है, लेकिन पास जाने पर ही वास्तविकता का पता चलता है। बहुत सारी चीजें होती हैं, बाहर का जीवन हमें बड़ा चकाचौंधपूर्ण सब कुछ अच्छा लगता है, लेकिन हम जैसे ही पास पहुंचते हैं तो हमें असलियत का अंदाजा हो जाता है। यह एक कटु सत्य है कि मानव का वास्तविक परिचय उसके व्यवहार व आचरण से ही पता चलता है, अन्यथा दूर से तो सब आकर्षक ही प्रतीत होता है। उपरोक्त उक्ति इसका पर्याय है जिसकी पुष्टि पुष्टि हेतु एक कथा है। यानी कि हम बहुत से लोग हमें जो ना हम अपने आदर्श बना लेते हैं, अरे यार वो देखने में इतना अच्छा लगता है, इतना अट्रैक्टिव है, मैं ऐसा ही बनूंगा। लेकिन अगर आप उसके थोड़ा नज़दीक जाओ, उससे थोड़ा अपना व्यवहार बढ़ाओ, तो हो सकता है उसका व्यवहार ऐसा ना हो जो जिससे वो आपको कोई इंपॉर्टेंस नहीं दे, आपकी बेइज्जती कर दे। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि दूर से कोई व्यक्ति बड़ा आकर्षक लग सकता है, लेकिन आप अगर उसे पास से मिलते हैं तो बिहेवियर वाइज कैसा है ये आप नहीं कह सकते। तो इसीलिए ऐसे लोगों के लिए कहा है दूर के ढोल सुहावने। तो अभी इस उक्ति पर एक कथा प्रस्तुत है, देखिए क्या है। मेरी माता जी के दूर के रिश्ते के भाई थे। माता जी उनका माता जी उनका बावजूद खूब सम्मान एवं प्रशंसा प्रशंसा करती थी, खूब उनकी प्रशंसा करना होता था। दस वर्षों के अंतराल के ए वह उनसे पुराने स्नेह की उम्मीद रखती थी। दस दस साल हो गए थे उनसे मिले, तो उन्हें लगा कि अब अगर हम उनसे मिलेंगे तो भी वो उतना ही स्नेह रखेंगे। वह उनके बारे में सदैव यही कहती कि वे अत्यंत नेक व मिलनसार हैं। माताजी जब भी उनसे फोन पर बात करती तब वे उनके घर दिल्ली आने का मौखिक निमंत्रण देते रहते थे कि भाई आइए मेरे घर आइए, आइए मेरे घर रहिए। तो ये बोलते रहते थे उनके भाई कि आप आइए मेरे घर आइए। इसी स्नेह की हकीकत मानकर माताजी उनका गुणगान करती रहती थी। एक दिन उन्होंने उनसे मिलने का निश्चय कर इनकी इसकी सूचना उनको दे दी। उन्होंने निश्चय किया कि चलो हम दिल्ली चलते हैं, उनसे मिलेंगे, और ये बात उन्होंने अपने भाई को सूचना दे दी कि हम दिल्ली आ रहे हैं। मैं माताजी सहित बस द्वारा दिल्ली की ओर रवाना हुआ। माताजी बेहद खुश और भावुक थी कि भाई इतने दिन बाद अपने इस प्रिय भाई से वो मिलने जा रही हैं, वो बहुत खुश थी। उन्होंने अत्यंत स्नेह से अपने हाथों से बने कुछ पकवान और एक स्वेटर रख लिया। किसके लिए? अपने भाई के लिए, कि उसको हम ये सारी चीज़ें खाने को देंगे और ये स्वेटर देंगे। दिल्ली पहुंचने पर उन्हें सूचना दे दी गई थी, परंतु उन्होंने व्यस्तता दिखाते हुए थोड़ा इंतजार करने को बोला। उन्होंने बताया कि भाई हम आ गए हैं, तो उन्होंने बोला कि नहीं मैं थोड़ा सा बिजी हूँ, आप जरा थोड़ी देर वेट कर लीजिए, मैं आता हूँ।
इस घटना से माताजी थोड़ी विचलित हुई कि भाई मैं इतनी दूर से मिलने आई हूँ, उनके पास समय नहीं है कि मुझे टाइम से ले, तो एक थोड़ा सा मन में होता है ना, वो हुआ। परंतु मेरे समझाने पर शांत हो गई। एक घंटे पश्चात उनका ड्राइवर अकेले आया। अब क्या वो भी नहीं आए लेने लिए, उनका ड्राइवर आया, जबकि वे घर पे मौजूद थे। ड्राइवर आया, अब वो घर पे मौजूद थे, भाई लेने आ सकते थे, वो नहीं आए। कौन आया? ड्राइवर उनको लेने आया। हम उनके घर पहुंचे, ड्राइवर ने हमें बैठक में बैठाया। कुछ समय पश्चात उनके आने पर माताजी अत्यंत भावुक हो गई। अब बैठक में बैठाया, कुछ देर बाद भाई साहब आए, उनको देखते ही माताजी बहुत ही इमोशनल हो गई और हाल चाल पूछा, परंतु उनके व्यवहार से ऐसा प्रतीत हुआ कि वे हमसे मिलकर ज़्यादा प्रसन्न नहीं हुए हैं। तब माताजी ने उन्हें साइसने पकवान और स्वेटर भेंट किए, परंतु उन्होंने कोई बहाना बनाते हुए भेंट ड्राइवर को दे दी। अब मम्मी इतने प्यार से लेकर गई थी कि भाई ये मैं आपके लिए स्वेटर लाई हूँ, ये पकवान लाई हूँ, लेकिन उन्होंने कुछ बहाना बनाया, वो सारे गिफ्ट जो है वो उन्होंने ड्राइवर को दे दिए। अब सोचिए माता जी को कितना बुरा लगा होगा कि हम इतने दूर से इतने प्यार से बना के लेके आए। इस घटनाक्रम से माता जी का हृदय व्यथित हो गया, बहुत तकलीफ हुई उनको। मैंने तब माँ को संभाला और यथार्थ को समझाने की कोशिश की कि अब वहाँ ठहरना माता जी को कष्टप्रद हो रहा था। अब उन्हें लग रहा था कि जल्दी यहाँ चलो, मुझे अच्छा नहीं लग रहा। हमने किसी तरह रात गुजारी और अगले दिन प्रातःकाल ही अपने घर के लिए प्रस्थान कर गए। घर पहुंचने पर मैंने माता जी को सांत्वना दी, क्योंकि उनको बहुत झटका लगा था। एक भाई उनको जो बहुत प्रिय था उसने ऐसा व्यवहार किया तो उनको बहुत ही एक होता है ना अंदर से झटका लगता है, तो माँ को वो हम सांत्वना दे रहे थे। तब माता जी शांत हुई। मुझे उस वक्त माता जी पर स्नेह और हंसी आ रही थी। मैंने उन्हें स्पष्टता समझाया कि देखा आज यह उक्ति चरितार्थ हो गई, दूर के ढोल सुहावने होते हैं। तो ये चीज़ इस कथा से होता है कि दूर से वो भाई बहुत बोलते थे आइए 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 आइए, हम बहुत प्यार करते हैं, सम्मान करते हैं, बात कर रहे थे, और लेकिन जब हम वहाँ पहुँचे तो हमारी कोई वैल्यू नहीं, हमारी कोई इज्जत नहीं, इस तरीके से उन्होंने बिहेव किया। अब इस पूरी कथा से सीख क्या मिलती है, देखिए इस कथा से हमें यह सीख मिलती है कि दूर से अच्छी और लुभावने लगने वाली चीज वाली प्रत्येक वस्तु और व्यक्ति अच्छा नहीं होता, अतः जो हमारे पास है उसका महत्व समझना चाहिए। आपको लगता है कि हमारे पास जो चीज़ है वो बहुत कम है, अच्छी नहीं है, दूसरे के पास जो चीज़ है वो बहुत अच्छी है, लेकिन एक्चुअल में वो चीज़ें उतनी अच्छी नहीं होती। अपनी जो चीज़ें हैं उनकी इंपॉर्टेंस समझिए, अपनी उसकी वैल्यू समझिए और उसी से ही संतुष्ट रहिए और प्यार करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न संख्या बारह, एक मौलिक कथा लिखिए जिसका आधार निम्नलिखित उक्ति हो, खोदा पहाड़ निकली चुईया। तो अब इस उक्ति को सबसे पहले हम अर्थ बताएंगे और फिर इसकी कथा को समझेंगे। खोदा पहाड़ निकली चुहिया उक्ति का अर्थ है अत्यंत मेहनत के बावजूद परिणाम शून्य अथवा उम्मीद से कम प्राप्त होता है। यानी कि हम बहुत सारी मेहनत करें लेकिन उसका नतीजा जो है, जो हमने सोचा ना हो, उससे बहुत कम होगा या कोई भी परिणाम निकलेगा ही नहीं। तो उसी को कहते हैं कि खोदा पहाड़ और निकली चुहिया। अब इस पर कथा देखिए क्या है।
इसी से संबंधित एक कथा मुझे याद आ रही है। पिछले वर्ष मेरे मित्र राहुल की क्रिकेट अकादमी में यह घोषणा की कि अगले माह उसकी टीम दूसरे शहर के प्रतियोगिता खेलने खेलने हेतु जाएगी और उसके लिए टीम का चयन 10 दिन बाद किया जाएगा, शुल्क भी लिया जाएगा। राहुल ने दिन रात परिश्रम किया। तो अब क्या हुआ, ये हुआ कि भाई उसकी जो क्रिकेट टीम है वो दूसरे शहर जाएगी कंपटीशन के लिए। तो ये हुआ कि 10 दिन में टीम चुनी जाएगी और सबसे कुछ ना कुछ फीस ली जाएगी। तो राहुल को भाई सेलेक्ट होना था, उसने खूब परिश्रम किया। प्रातः चार बजे से आठ बजे अभ्यास के उपरांत विद्यालय जाना, सायंकाल में पुनः कठिन परिश्रम अभ्यास करना, इन दिनों क्रिकेट पर ही उसका पूरा ध्यान था। दस दिन बाद टीम चयनित की गई जिसमें राहुल का चयन भी हो गया। अब इसने उतनी मेहनत की थी तो उसका चयन हो गया। सब खिलाड़ी रोमांचित थे, सबने नई पोशाक, नया सामान खरीद लिया और प्रतियोगिता शुल्क शुल्क भी अदा कर दिया। सबसे जो फीस ली गई सबने दे दिया। अब उनकी टीम बस द्वारा रवाना हुई और शहर से लगभग 300 किमी की दूरी पर राजस्थान के एक छोटे से गांव के विद्यालय में आ गई। कहाँ गई? एक छोटे से गांव के विद्यालय में आ गई। सब खिलाड़ी वहां के वातावरण से चौंक गए। विद्यालय जर्जर अवस्था में था और मैदान भी अस्त व्यस्त था। अगले दिन प्रातः जब मैच आरंभ हुआ तो विपक्षी टीम के खिलाड़ियों को देखकर सब हैरान रह गए। भाई इन लोगों ने तो अच्छे अच्छे कपड़े पहने हुए थे, वो लोग जब आए विपक्षी टीम के तो क्या हुआ, वे अप्रशिक्षित थे और अस्त व्यस्त पोशाक में गांव के ही निवासी थे जिन्हें बल्ला पकड़ने तक का ज्ञान नहीं था। तो जो कंपटीशन में जो लोग थे उनका उनकी स्थिति बहुत ही जर्जर थी। ये ग्रामीण स्तर का मैच था। सब खिलाड़ी अपमानित व अजीब महसूस कर रहे थे क्योंकि टीम जो सोचकर प्रतियोगिता खेलने आई थी यहाँ ऐसा कोई माहौल नहीं था। वे सब संपूर्ण प्रशिक्षण के साथ प्रशिक्षित टीम से खेलने आए थे। व्यथित हृदय के साथ उन्होंने मैच खेला और वापस दिल्ली आ गए। तो उन्होंने सोचा क्या था कि हम बहुत बड़ी टीम के साथ अच्छे से खेलेंगे, ये सोच के गए और निकला क्या वहां पे कुछ भी नहीं। तो अर्थात क्या, खोदा पहाड़ और निकली चुईया। इस प्रकार उस वक्त उनकी अवस्था देखकर यह उक्ति सार्थक प्रतीत होती है कि खोदा पहाड़ निकली चुईया। सभी अब वाकई इस घटनाक्रम को जानकर अत्यंत नाराज हुए। राहुल ने तो उस अकादमी से नाता ही तोड़ दिया। तो हमें क्या मिलता है, हम इससे क्या सीख लेते हैं कि ज़रूरी नहीं कि जो हम सोच रहे हैं वैसा ही घटित हो, कभी-कभी हमारी सोच के विपरीत भी चीज़ें हो जाया करती हैं। अब आ गए हम प्रश्न संख्या तेरह पे। एक मौलिक कथा लिखिए जिसका आधार निम्नलिखित उक्ति हो, आगे कुआं पीछे खाई। अब आगे जाएंगे तो हम कुएं में गिरेंगे और पीछे अगर हटते हैं तो पीछे है खाई, यानी कि रास्ता दोनों तरफ नहीं है। अब इस उक्ति का अर्थ है आगे कुआं पीछे खाई, अर्थात दोनों ओर विपत्ति का होना।
उपरोक्त उक्ति को बेहतर समझने के लिए एक कथा प्रस्तुत है, यानी कि हम कहीं जाएं, आगे का रास्ता भी मुश्किल है हमारे लिए, हम नहीं कर सकते, पीछे भी हम नहीं लौट सकते तो क्योंकि पीछे भी मुश्किल है, तो इसको हमें मतलब दोनों जगह ही हमें क्या है, मुश्किल है। तो इस उक्ति पर हमको एक कहानी लिखनी है। मेरे गांव का एक निवासी गगनदीप किसी कार्यवश रेलगाड़ी द्वारा भोपाल जा रहा था। वह अत्यंत बहादुर था और अनेक बार अपनी वीरता के लिए प्रशस्ति पत्र प्राप्त कर चुका था, यानी कि सर्टिफिकेट्स उसको मिल चुके थे अपनी उसके अपने बहादुरी के लिए। उसकी गाड़ी दिल्ली से रवाना हुई। रात के लगभग 10 बजे जब गाड़ी चंबल के भयावह क्षेत्र से गुजर रही थी, अचानक विशाल नदी के ऊपर जाकर रुक गई। यात्री इस सुनसान माहौल में थोड़ा भयभीत थे। अचानक ही चार पांच डाकुओं ने हमला कर दिया और लूटपाट करने लगे। क्या हुआ, चार पांच लोगों ने हमला कर दिया और लूटने लगे। गगन द्वारा विरोध करने पर डाकुओं ने उसे बंदूक से घायल कर दिया। उसने भी विरोध किया कि बहनी लूटने देंगे तो जैसे बंदूक से मारते हैं ना, उस तरीके से मारा उसको। तब भी गगन ने हौसला दिखाते हुए जान बचाने के उद्देश्य से अपने साथ एक यात्री को चुपचाप गाड़ी के नीचे उतार दिया। वे दोनों गाड़ी के नीचे पटरी पर थे। कहाँ थे? गाड़ी के नीचे, कि भाई जान बचनी तो चलो गाड़ी के नीचे चलती हूँ, वरना यहाँ तो ये लोग मार देंगे। परंतु परेशानी यही थी कि दोनों तैरना नहीं जानते थे। अब नीचे नदी थी, ऊपर डाकू थे, और अगर कहाँ जाते। तब दोनों ने पटरी पटरी निकलने की योजना बनाई कि चलो ठीक है, नीचे नहीं कूद सकते, नदी है, और ऊपर क्या कहते हैं गाड़ी में डाकू हैं, वहां नहीं जा सकते, तो चलो इसी पटरी पटरी हम निकलना शुरू करते हैं। सहसा ही रेलगाड़ी धीमी गति से चल चल पड़ी। अब वो जैसे उन्होंने सोचा चलो इस रास्ते से चलें, और अचानक जो है वो जो गाड़ी रुकी हुई थी वो चलने लगी धीरे धीरे। अब उन दोनों को साक्षात मृत्यु का आभास होने लगा, क्योंकि पटरी थी उसी पे गाड़ी चल रही है। दोनों पटरी से लटक गए। अब वे ना तो नदी में कूद सकते थे और ना ही गाड़ी में चढ़ सकते थे। उनकी अवस्था देखकर यह कहावत साक्षात प्रतीत हो रही थी कि आगे कुआं और पीछे खाई, जाए तो कहाँ जाए, नीचे कूद नहीं सकते, ऊपर गाड़ी चल रही है और बीच में लटके हुए हैं, तो दोनों तरफ विपत्ति थी। तभी शायद किसी के सूचना देने पर क्षेत्रीय पुलिस ने आकर डाकुओं को मार भगाया। क्षेत्रीय पुलिस ने मगर भगाया, उन दोनों को भी सकुशल बचा लिया। तत्पश्चात सभी यात्री गंतव्य स्थल की ओर रवाना हो गए। तो अब क्या हुआ, सबकी जान बच गई, पुलिस ने आकर सबको बचा लिया। तो इस तरीके से क्या है, ऐसी बहुत सी सिचुएशन होती हैं जिनमें हमें समझ बूझ कर ही जो है कदम उठाना चाहिए कि हम अगर करेंगे तो आगे कहाँ जाएंगे। तो ये सीख मिलती है कि भाई अगर आपको तैरना आता तब आप पटरी से नीचे उतरते तो समझ, ट्रेल से नीचे उतरते तो समझ में भी आता, तो जब आपको नहीं आता था तो आपको वहीं पर ही रहना चाहिए था।
अब आ गए हम प्रश्न संख्या चौदह पे। क्या है? आ बैल मुझे मार, इस उक्ति के आधार पर एक मौलिक कथा लिखिए। आ बैल मुझे मार, बैल मतलब क्या हो? मुसीबत हो। अब उससे हम बोल रहे हैं कि आओ भैया मुझे मारो, तो अब इस उक्ति का क्या अर्थ होगा? देखिए, आ बैल मुझे मार का अर्थ है जानबूझकर मुसीबत में पड़ना या मुसीबत को अपने पास बुलाना। कि मतलब हम अच्छे खासे बैठे हैं और मुसीबत से कह रहे हैं आओ भैया मेरे को लगो। कभी कभी व्यक्ति भावनाओं में बहकर खुद को संकट में ही डाल लेते हैं। ऐसी अवस्था में उपरोक्त उक्ति सत्य प्रतीत होती है कि आ बैल मुझे मार। तो ये उक्तियां यहाँ पर सिद्ध हो जाती हैं कि हाँ भैया मुसीबत है मुझे आकर मारो। तो इस तरीके की सिचुएशन में बहुत सारे लोग हैं जो बहादुरी दिखाने लोग बोलते रहते हैं। इसी संदर्भ में एक कथा है। अब देखिए इस पे एक कथा जो है प्रस्तुत करी गई है, क्या है? हमारे गांव में अशोक नाम का एक युवक था जो अत्यंत साहसी और बहादुर था, परंतु साथ ही चंचल व अधीर था। इसी कारण खुद को संकटग्रस्त कर लेता था। अब अधीर था तो क्या हमेशा अपने ऊपर मुसीबतें ले आता था। एक बार की घटना है, हमारे गांव पर डाकुओं ने हमला कर दिया। उन्होंने पूरे गांव में लूटपाट की, कई घरों में गहने लूट लिए। सब गांव वाले भय के कारण अपने अपने घरों में छिपे हुए थे। सब क्या था, उनको डर था तो वो अपने अपने घरों में छिप गए कि भैया डाकू आ गए। अब क्या है, अशोक <coughs> अशोक ने तब हौसला दिखाया और इस घटना की सूचना पुलिस को दे दी कि भैया घटना ऐसा लूटपाट हो रही है, आइए और लोगों को पकड़िए। पुलिस बिना समय गंवाए गांव में पहुंच गई और डाकुओं को चारों ओर से घेर लिया। पुलिस ने घोषणा कर दी कि सभी गांव वाले अपने अपने घरों में छिपे रहें और डाकुओं को चेतावनी दे दी कि वे आत्मसमर्पण करते हैं। भाई होता है ना, डाकू तो अब क्या होता है कहीं पे भी छिपे हो सकते हैं गांव में, तो कहा कि सब अपने घर में रहिए और डाकुओं से बोला कि आत्मसमर्पण करिए। ये तो पहली चेतावनी होती है। डाकुओं का हौसला पस्त हो चुका था और वे समर्पण की योजना बना रहे थे। सहसा अशोक अपना संयम खो बैठा और उसने डाकुओं पर हमला कर दिया। अब उसका वो चंचल स्वभाव, उसने क्या किया, तुरंत डाकुओं पे हमला कर दिया। तभी सब डाकुओं ने अशोक को अपने नियंत्रण में कर दिया और उसे मारने की धमकी देते हुए भागने में भागने का प्रयास करने लगे। क्या हुआ कि भाई चलो हम भाग लेते हैं यहाँ से, उसको कहते हैं ना अपनी एक ढाल बना लेना, उसको अपना ढाल बनाया और उसको लेकर भागने लगे। डाकू अशोक को साथ ले गए और दून सुनसान जगह पर जख्मी हालत में फेंक कर फरार हो गए। अब साथ ले गए ढाल बनाकर, उसको फिर एक जगह मारा पीटा, छोड़ दिया और खुद फरार हो गए। पुलिस ने अशोक का इलाज कराया, पुलिस ने जाके अशोक को पकड़ा और फिर उसका इलाज कराया कि भाई उतना जख्मी था। कुछ स्वस्थ होने पर पुलिस ने व्यंग्यात्मक लहजे में अशोक को कहा कि अपनी अधीरता के कारण आपने अपने प्राण संकट में डाल दिए और डाकू भी भागने में कामयाब हो गए। यदि अशोक खुद को संयमित रखता तो पुलिस अपने अभियान में सफल होती और अशोक के प्राणों को भी खतरा नहीं होता। अब यह उक्ति इस घटना और अशोक पर सत्य प्रतीत होती है कि आ बैल मुझे मार। अगर भाई पुलिस वालों ने उन्हें कंट्रोल कर लिया था, वो आत्मसमर्पण कर देते तो उस जगह आपको हमला करने की जरूरत ही नहीं थी, अपने आप ही सारे डाकू आपको पकड़ते ही नहीं। तो अब इससे सीख क्या मिलती है? इस कथा से हमें शिक्षा मिलती है कि बिना सोचे विचारे कार्य करके मुसीबत में नहीं पड़ना चाहिए। कोई भी कार्य करो तो समझो बूझो कि भाई इसके क्या प्रोज एंड कॉन्सेस हो सकते हैं, हमारे ऊपर क्या चीज़ें बीत सकती हैं, ये सारी चीज़ें समझ कर ही हमें काम को करना चाहिए। अब हम आ गए प्रश्न संख्या पंद्रह पर। यहाँ पर हमारे पास में जो उक्ति है वो है जैसी करनी वैसी भरनी, अर्थात तुम जैसा करोगे तुम्हें वैसा ही फल प्राप्त होगा। अब ये उक्ति है तो इस उक्ति का अर्थ भी हमको बताना होगा। देखिए क्या है, जैसी करनी वैसी भरनी उक्ति का अर्थ है कि मनुष्य जैसा कर्म करता है वैसा ही फल उसे भोगना पड़ता है। यह सर्वविदित है कि मानव अपने कर्मों के आधार पर ही फल भोगता है, यानी कि हम जैसा काम करेंगे हमको वैसी ही चीजें मिलती हैं। सत्कर्मी तथा परिश्रमी मानव सदैव श्रेष्ठ लक्ष्यों को प्राप्त करता है, यानी कि जो अच्छा कार्य करने वाला व्यक्ति है, जो परिश्रमी है, उसे हमेशा अच्छी चीजें प्राप्त होंगी। तथा बुरे कर्म करने वाला मानव सदैव कर्मानुरूप व्यर्थ भटकता रहता है। इसी विषय में संबंधित एक कथा है। अगर आप बुरा काम कर रहे हो तो आपको अपने कर्म के अनुसार ही फल प्राप्त होगा, यानी कि आप हमेशा कहीं ना कहीं मुसीबत में पड़े रहोगे, कोई ना कोई आपके साथ घटना घटती ही रहेगी। तो जैसा आप कर्म करोगे आपको वैसा ही फल प्राप्त होगा। अब इस पर कथा देखिए क्या है। दो भाई थे, दोनों कुशाग्र बुद्धि, परंतु दोनों के आचरण, व्यवहार और जीवन शैली में बहुत अंतर था। दोनों अच्छी बुद्धि थे, लेकिन उनके जो बिहेवियर्स थे, उनके एक्टिविटी में उनमें फर्क था। उसमें राम धैर्यवान व परिश्रमी था, परंतु राज अधीर, चंचल एवं आलसी था। उनके पिताजी ने उन्हें वार्षिक परीक्षा में श्रेष्ठ अंकों से उत्तीर्ण होने का लक्ष्य दिया ताकि दोनों का देश के प्रतिष्ठित कॉलेज में दाखिला हो। तो अब पिताजी टारगेट देते हैं ना कि भाई तुम्हें अच्छे नंबर अगर अचीव कर लोगे तो तुम्हें अच्छे कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा। तो ये टारगेट पिताजी ने उन दोनों के लिए डिसाइड कर दिया और दे दिया। राम ने पूरी मेहनत की और योजना के साथ पूरे समय परीक्षा की तैयारी की। उसने पूरी अच्छे से तैयारी की कि भाई हमको तो अच्छे कॉलेज में एडमिशन लेना है, तो वो अच्छे से तैयारी करता है और परीक्षा में प्रथम स्थान के साथ पास हुआ और फिर एग्जाम आया तो वो फर्स्ट डिवीजन पास भी हो गया। तदुपरांत उसने श्रेष्ठ कॉलेज में दाखिला भी पा लिया। अब इसके अच्छे नंबर आए तो उसे अच्छे कॉलेज में एडमिशन मिल गया और परिश्रम से प्रशासनिक सेवा यानी कि आईएएस में शानदार भविष्य बनाया। अब क्या हुआ, उसने अच्छा भविष्य भी बना लिया, उसने आईएएस बन गया वो। इसके विपरीत राज ने अपना समय व्यर्थ के कार्यों व मित्र मंडली में व्यतीत किया, जिससे वह विद्यालय की परीक्षा तक उत्तीर्ण नहीं कर पाया। तो जो स्कूल की जो परीक्षा उत्तीर्ण करनी थी उसने वही उत्तीर्ण नहीं कर पाया।
इस प्रकार राज ने खुद के भविष्य पर प्रश्न चिन्ह लगा दिया और राम कामयाबी की बुलंदियों को प्राप्त कर पाया। अगर वो भी उस समय मेहनत करता तो वो भी ऐसा बहुत कुछ अचीव कर सकता था जैसे राम ने किया। दोनों ने अपने कर्मों के अनुसार ही फल पाया। इसीलिए इस घटना से ये कहावत सही सिद्ध होती है कि जैसी करनी वैसी भरनी। राम ने अच्छे काम किए तो वो आईएएस ऑफिसर बना, राज ने पढ़ाई नहीं करी तो ना वो कॉलेज में एडमिशन ले पाया, ना ही कोई आगे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में वो बैठ पाया। तो जैसा करोगे वैसा ही फल तुम्हें प्राप्त होगा। परिश्रम करोगे तो सफलता प्राप्त होगी, कुछ नहीं करोगे तो कुछ नहीं प्राप्त होगा। अब इससे सीख क्या मिलती है? इस कथा से ही शिक्षा मिलती है कि मनुष्य जैसा कर्म करता है उसे वैसा ही फल भोगना पड़ता है। हम अगर आज मेहनत करेंगे तो जाहिर सी बात है कि हमें अच्छी चीज़ें अचीव होंगी, अच्छी चीज़ें मिलेंगी। अगर हम आज मेहनत नहीं करेंगे तो हमें कुछ भी नहीं मिलेगा। तो ये समय आप लोगों के पढ़ने का है, तो आप लोगों को क्या करना है, पढ़ाई करनी है ताकि आप अच्छे से मार्क्स लेकर आ सको। ठीक है, तो यहाँ कहानियों ने हमें बहुत सारी चीज़ें सिखाई और साथ ही हमने कथा लिखना भी सीख लिया। तो इस तरीके से प्रैक्टिस और भी करते रहिएगा। जहाँ उक्ति कोई मिलती है तो कहानी लिखने की कोशिश करिए, तो इस तरीके से आप बहुत सारी चीज़ें सीख जाएंगे। तो अभी लेखन कार्य और भी बाकी हैं, तो उनके भी most important questions लेकर आऊँगी मैं। तो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching, bye bye.